हाय लर्नर्स, हम आ गए हैं अपने अगले किंगडम में, जिसमें हम बात करेंगे Kingdom Fungi के बारे में। फंगस आमतौर पे आपने इसको देखा होगा अपने घरों में, पिकल्स के अंदर, ब्रेड्स के ऊपर, है ना, और वैसे तो ये लेदर्स पे भी आ जाती है। इसका हैबिटेट काफ़ी कॉस्मोपॉलिटन है। कॉस्मोपॉलिटन से मेरा मतलब कि ये काफ़ी जगह देखने को मिल सकती है। कॉस्मोपॉलिटन अगर मैं वर्ड देखूँ, एक डिक्शनरी वर्ड, तो जिसका मतलब होता है एक विश्व नागरिक। सभी जगह काफ़ी वास्ट वैरायटीज हैं इसकी। वैसे तो चार क्लासेस हमें देखने को मिलते हैं इसके स्ट्रक्चर के बिहाफ पे, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बिहाफ पे कुछ, लेकिन ये कुछ कॉमन स्ट्रक्चर जो है हमें इसमें देखने को मिलता है, जहां स्पोरेंजियोस्पोर्स होते हैं, ये स्पोर्स हो गए इसके, ये रिजॉइड्स हो गई, ये हाइफे हो गया इसका, राइट, और माइसेलियम हो गया। ये एक कॉमन से स्ट्रक्चर जो है हमें इनका देखने को मिलता है। और ये जो स्लाइड है ये तो आप अपने घर में देख सकते हैं, और जब हम इसको जूम करके देखेंगे यानी कि माइक्रोस्कोप की हेल्प से, तो हमें कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर जो है इस फंगस का नजर आएगा। बहुत ही विचित्र लिविंग ऑर्गेनिज्म ये एक है, और किस तरह की इसकी प्रॉपर्टीज होती हैं, जरा जनरल प्रॉपर्टीज के बारे में इस लेक्चर में उसके हम लोग जानते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं Kingdom Fungi को। अब ये दो महान लोग जिन्होंने हमें इनके बारे में बताया, देखिए सबसे पहले हैं पी ए मिचिली, और दूसरी तरफ यहां पर जो है मेरे पास ये है गैस्पर्ड बोहिन। कौन है ये लोग? मिचेली को फादर ऑफ माइकोलॉजी कहा जाता है। देखिए study of fungus is called, जब हम फंगस की स्टडी करते हैं so study of fungi is called mycology. क्या बोलते हैं इसको? हम इसको नाम देते हैं किसका? माइकोलॉजी। अब myco related to the Mycota, kingdom Mycota भी इसको बोला जाता है। माइकोट जो म्यूको जो है, माइको जो है वो वर्ड है फंगस से रिलेटेड, और लॉजी का मतलब होता है किसी चीज की स्टडी करना। पहले भी मैंने आपको बताया है। तो that is a simple mycology word जो है, जिसमें हम बात कर रहे हैं किसकी? स्टडी ऑफ फंगस की। मैंने आपको कहा कि जरा वहां पे नजर मारी, क्या नाम लिखा है? P A Micheli. P A Micheli जो है इनको फादर ऑफ दिस माइकोलॉजी बोला जाता है। क्या है ये? Father of mycology, father of mycology.
ठीक है, ये एक बात। दूसरी बात यहाँ पे, दूसरा जो नाम है गैस्पर्ट बॉहिन का। गैस्पर्ट बॉहिन वो थे जिन्होंने हमें किंगडम जो फंजस फंजाई था, ये जो टर्म दी थी ना, ये गैस्पर्ट बॉहिन नहीं दी थी, right. Term given by, term fungi given by, term fungi given, और ये फादर ऑफ माइकोलॉजी, राइट। तो this is just for your basic knowledge कि भाई फादर ऑफ माइकोलॉजी किसको बोला जाता है, टर्म फंजाई किसने दी थी, ये सब बिल्कुल बेसिक बातें हैं, राइट। तो पता होनी चाहिए थोड़ी सी। तो ये फोटोज इनकी बहुत शानदार, बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत खुश हैं दोनों, देखिए जरा। तो ये हो गए आपके कौन नेम जो इन्होंने दिया था हमें, या टर्म जो दी थी, ये given by this, this and the father of mycology is this part. So उसके बाद हम बात करते हैं fungi are defined as the eukaryotic multicellular nucleated heterotrophic achlorophyllous organism. देखिए कितनी सारी बातें यहां पर लिखी हुई हैं, जरा हम इसको ब्रेक करके पढ़ते हैं। बायोलॉजी का मतलब मैंने पहले ही बताया था कि भाई आपको ब्रेक, ब्रेक कर करके, ब्रेक कर करके वर्ड्स को समझ के पढ़ना ही होगा, राइट। फंगस आर या fungi are defined as the eukaryotic multicellular, a well defined nucleus इनकी बॉडी में प्रेजेंट है, मल्टी सेलुलर है ये, ठीक है, मैनी सेल्स बॉडी के अंदर प्रेजेंट है, न्यूक्लिएटेड, हिटेरोट्रॉफिक, ये दो तरीके से हमें देखने को मिलते हैं, कैसे कैसे, हिटेरोट्रॉफिक, अभी मैं बताऊंगा आपको उसके बारे में, हेटेरोट्रॉफिक के बारे में कि किस तरह से पैरासाइटिक और सेप्रोफाइटिक नेचर शो करती हैं। अब देखिए ये बात हुई किसकी, हेटेरोट्रॉफिक की, दैट मींस कि completely dependent on the other for their nutrition. Achlorophyllous, A लगा हुआ है वर्ड के आगे, किस वर्ड के आगे, chloro, chlorophyllous, chloro related to the chlorophyll, तो यानी कि ये वो ऑर्गेनिजम्स हैं जिनकी बॉडी में क्लोरोफिल जो है वो क्या होता है बच्चों, एब्सेंट होता है, क्लोरोफिल इज एब्सेंट, ठीक है। अच्छा ये एक बात हुई बेसिक बात, क्या क्या, eukaryotic, multicellular, right, nucleated, heterotrophic और कैसा हुआ, ए क्लोरोफिलस हुआ, ठीक है। ये एक ग्रेट डाइवर्सिटी शो करते हैं, ध्यान रखिएगा, फंगस शो ग्रेट डाइवर्सिटी, ठीक है, ये बहुत ग्रेट डाइवर्सिटी जो है ये शो करते हैं दो चीजों के बिहाफ पे, एक तो मॉर्फोलॉजी के बिहाफ पे दूसरा इसके हैबिटेट के बिहाफ पे, ये चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि मॉर्फोलॉजी के बिहाफ पे और हैबिटेट के बिहाफ पे फंगस जो है वो एक ग्रेट डाइवर्सिटी को शो करते हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो फंगस, मैंने अभी एक वर्ड बोला था आप लोगों के लिए, जनरल कैरेक्टरिस्टिक की बात कर रहे हैं ना, पॉइंट्स बनाते हैं। मैंने एक वर्ड बोला था आपको अभी कि they are cosmopolitan, they are cosmopolitan, cosmopolitan, ठीक है, कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब होता है, मैंने अभी आपको क्या बताया था, जिसको हमने बोला था क्या, विश्व नागरिक, इसलिए हमने क्या बोला इसको, कॉस्मोपॉलिटन। सब जगह हमें देखने को मिल जाते हैं, बहुत आसानी से जो है हमें देखने को मिल जाते हैं, इसलिए हमने इनको नाम दे दिया किसका, कॉस्मोपॉलिटन का। मॉर्फोलॉजिकली और हैबिटेट के बिहाफ पे क्या शो करते हैं, they show great diversity. Remember my point, क्या शो करते हैं ये, ग्रेट डाइवर्सिटी जो है वो शो करते हैं। ये क्वेश्चन फ्रेम होता है, ध्यान रखिएगा कि किस पॉइंट के बिहाफ पे ये एक ग्रेट डाइवर्सिटी क्यों शो कर रहे हैं। तो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स इनके ऐसे हैं, दूसरा हैबिटेट जो है बच्चों वो इनका इस कुछ तरह से, इस तरह से हमें देखने को मिलता है, ठीक है। चलें आगे, ठीक है। उसके अलावा ये ज्यादातर हमें कहाँ हैबिटेट, अगर मैं ज्यादातर की बात करूं तो ह्यूमिड रिच सॉइल जो होती है ना, वहां पे हमें देखने को आसानी से मिल जाते हैं। वैसे तो दूसरे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर भी हमें देखने को मिलते ही मिलते हैं, राइट। ये दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये दोनों पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे बताए हैं, राइट, जिसको हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, ठीक है, ये तीसरा एक पॉइंट ये हो गया आपका। क्लोरोफिल क्या होता है, क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, ये भी हमारा एक पॉइंट जो है वो बन गया है, ये भी आप अपने पॉइंट्स में लिखेंगे, ठीक है जी। Chlorophyll absent, achlorophyllous, heterotrophic nutrition हो गया, राइट। ये वर्ड किससे रिलेट कर गया, ये वर्ड रिलेट कर गया किससे, न्यूट्रिशन से इसके। तो देखिए कितने सारे पॉइंट जो है हमने बना दिए। ये मैं क्यों लिख रहा हूं ऐसे, ये मैं इसलिए ऐसे इसलिए लिख रहा हूं बच्चों, जिससे कि अगर आपसे कोई सीबीएसई में आपके पेपर में कोई बोले कि पांच फंगस के कैरेक्टर्स लिख के दिखाओ हमें, ठीक है, फंगस के कुछ जनरल कैरेक्टर्स बता दो हमें, क्या बताओगे, क्या बोलोगे, ये सारे कैरेक्टर देखो एक दो तीन चार पांच पॉइंट्स आपके आसानी से यहाँ पे बन गए कि फंगस आर एक eukaryotic multicellular, they are heterotrophic mode of nutrition, they are achlorophyllous organism, fungus show great diversity morphologically और on the behalf of the morphological and the habitat, they are cosmopolitan. बन गए पॉइंट्स, ठीक है, राइट। चलिए आगे बात करते हैं।
Which typically reproduce sexually and asexually. कैसे प्रोड्यूस हो रहे हैं typically? Sexually and asexually, and whose usually filamentous body पे क्या है? फिलामेंट्स प्रेजेंट होते हैं, राइट। बताएं, बताएंगे आगे बात करेंगे कि बेटा फिलामेंट्स यहाँ पे किस वर्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है। ब्रांच्ड होते हैं, right. Somatic structure are branched somatic structures are surrounded by walls containing cellulose or chitin or both. This is very important, ध्यान रखिएगा। ये एज अ क्वेश्चन फ्रेम होता है, ध्यान रखना बच्चों, ठीक है। आपके सीबीएसई में भी बन सकता है और नीट में भी कई बार बना है, नीट एम्स जिपर जैसे एग्जाम्स में पूछा गया है कि इनकी जो सेलुलो जो वॉल होती है वो किससे मेडअप होती है। अब ऑप्शन देखो किस तरह से फंसाते हैं, सेल्यूलोज, काइटिन, म्यूसिलेजिनस या both a, uh, uh, chitin, uh, cellulose, chitin, murein या पेप्टिडोग्लाइकिन हो सकता है उसकी जगह, अ, और नीचे आएगा ऑप्शन डी होगा आपका both A and B, right. अब बच्चे कई बार क्या कर देते हैं कि कई बार वो काइटिन के साथ लगा देते हैं, काइटिनस बोल देते हैं उसको, ठीक है, या सेल्यूलोजिक बोल देते हैं कि यार प्लांट्स की तरह कैरेक्टर शो करते हैं, तो चलो, तो बोथ आपको ये ध्यान रखना है, ये जो बोथ है ये आपको ध्यान रखना है कि दोनों से मिलने को हमें बनते क्वेश्चन फ्रेम हो गया, ऐसा क्वेश्चन आ गया, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। चलो आगे चलिए। On the basis of source of food fungi are of two types. Sir कौन सी टू टाइप्स हो गई? अभी तो आपने ग्रेट डाइवर्सिटी बताई, कहीं वो वाले टू टाइप्स होने कि हैबिटेट और मॉर्फोलॉजी के बिहाफ पे मेरे को दो टाइप के बोल रहे हैं, नहीं, वो बात मैं यहाँ पे नहीं कर रहा। ये दो तरीके से हम लोग बात करते हैं, कौन कौन सी, एक होती है आपकी सेप्रोफाइटिक, कौन सी होती है? सेप्रोफाइटिक, सेप्रोफाइटिक फंगस। दूसरी होती है पैरासाइटिक फंगस, ठीक है जी। दो तरह की हमें देखने को मिलती है, एक हो गई सेप्रोफाइटिक, और बहुत आसानी से आप लोग इसका डिफरेंस बताएंगे मुझे भाई सेप्रोफाइटिक कौन होते हैं? सेप्रोफाइटिक वो जीव होते हैं जो डेड एंड डिकेइंग मैटर को अपना फूड बनाते हैं। किसको? डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिजम्स को अपना फूड बनाते हैं। They are dependent on the dead and decaying organisms, ठीक है। चलिए, और पैरासाइट्स कौन होते हैं? पैरासाइट्स वो होते हैं जिनको रिक्वायरमेंट होती है किसकी? होस्ट की रिक्वायरमेंट होती है। And this host could be, ये कौन हो सकता है? कौन हो सकता है? ये कोई एनिमल हो सकता है, या फिर मेजरली कहूं तो कोई प्लांट हो सकता है इनके केस में। Is that clear my point? ठीक है। So on the basis of the source of the food the fungus are of two pi two type. The one is the parasitic and the other one is.
The saprophytic, ठीक है। तो ये वाले जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं बच्चों, ये वाले ऑर्गेनिजम्स अपना फूड कहां से ऑब्टेन करते हैं? ये वाले जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये अपना फूड ऑब्टेन करते हैं ऑर्गेनिक मैटर से, ठीक है। जैसे कोई सेप्रोफाइटिक, जैसे कोई सड़ गया, खराब हो गया, जैसे मान लीजिए कोई ब्रेड हो गई, ठीक है, कोई खराब ब्रेड हो गई, ठीक है, मोल्टेड या रोटेड वेजिटेबल्स वगैरह हो गए, वहां से ही अपना फूड जो है ये ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। किससे? जो भी डेड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म होता है, डेड डिकेइंग मैटर होता है, ठीक है, हम इसमें मैटर भी लिख लेते हैं, राइट, डेड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म या फिर मैटर से अपना फूड जो है ये बनाते हैं, ठीक है जी, ठीक है। जैसे सच एज ब्रेड हो गया, ठीक है। क्यों सर ब्रेड क्यों? अरे ब्रेड का भी स्लाइस दिखाई दी ना कि किस तरह से बन रहा था वो, तो ब्रेड इसलिए मैंने यहाँ पे एग्जांपल में भी लिख दिया, ठीक है। जैसे कई आपके, आपने देखा होगा, मैंने कहा कि आपके घर में आसपास देखने को मिलता है, तो जैसे रॉटनिंग फ्रूट्स हो गए बच्चों, है ना, रॉटनिंग फ्रूट्स हो गए, तो वहां पर भी हमें ये देखने को मिलेगा। सड़े गले हो जाते हैं ना कई बार, ये हमें अचार वगैरह में, पिकल्स वगैरह के अंदर भी देखने को मिलती है। वेजिटेबल्स हो गए, डंग हो गया, उनके ऊपर हमें देखने को मिलता है। पैरासाइटिक फॉर्म में जैसे एनिमल्स की बॉडी पे, प्लांट्स की बॉडी में हमें पैरासाइट्स की फॉर्म में देखने को मिलता है। इज दैट क्लियर और नॉट? जल्दी से सोचिए सोचिए सोचिए, एकदम क्लियर है कि भाई दो टाइप हमने डिवाइड करी, एकदम क्लियर, एक सैप्रोफाइटिक, दूसरी पैरासाइटिक। यहां डेड डिकेइंग की बात की है, वहां हमने प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में बात की है, ठीक है जी। चलिए, कुछ जो फंगस होती हैं, कुछ फंगस क्या करती हैं मैं आपको बताता हूं। कुछ फंगस एसोसिएट होती हैं बच्चों, कुछ फंगस एसोसिएट होती हैं एल्गे के साथ, ठीक है। और जब वो एल्गे के साथ एसोसिएट होती हैं तो मिलकर क्या बनाती हैं, जब फंगस एल्गे के साथ एसोसिएट होती है, ठीक है, जब वो एल्गे के साथ एसोसिएट होती है तो वो बनाती है किसको, लाइकिन को, ठीक है। लिचिन भी कई बार जो बच्चे बोलते हैं इसको, लिचिन या लाइकिन जो है वो फॉर्म करती है। तो जब ये किसके साथ, इसके साथ अपना रिलेशन, फंगस जब इसके साथ कनेक्ट करती है। माइकोराइजा आपने प्लांट्स के अंदर सुना होगा ना माइकोराइजा के बारे में। कुछ फंगस फाउंड होती है symbiotically roots of the plants, plants की रूट्स में जो हमें देखने को मिलती है वो कौन सी होती है, माइकोराइजा। कौन सी होती है, माइकोराइजा। देखिए छोटा छोटा लिख रहा हूं लेकिन समझ आएगा। माइकोराइजा कहां पे, रूट्स में, roots of the some plants, ठीक है, ध्यान रखिएगा सम प्लांट्स आना है यहाँ पे, roots of the some plants, या कुछ प्लांट्स में हमें देखने को मिलती हैं जो रूट्स में देखने को मिलती है, जिसको माइकोराइजा का नाम दिया जाता है। तो ये कुछ बेसिक बातें किसके बारे में, on the basis of the source of food, तो हम उसको सैप्रोफाइटिक बोल रहे हैं और पैरासाइटिक का नाम दे रहे हैं। चलिए, इज दैट क्लियर?
ये देखिए जरा इमेज देखिए ध्यान से। ये इमेज आप, ये ब्रेड की जो इमेज में लगाई है, क्यों लगाई है, हम यहाँ पे क्यों यूज कर रहे हैं, ताकि आप इसको बहुत आसानी से जो है वो समझ पाए। अब देखिए ये एक रॉटन जो खराब जो आप, अ, ब्रेड जिसको हम बोल रहे हैं, ये एक वो है। अब यहाँ पे क्या है कि अगर मैं इसी स्ट्रक्चर को, अगर मैं इसी स्ट्रक्चर को जूम कर देता हूं तो जूम करने पे मुझे कैसा दिखेगा, कुछ इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे ये हमें क्या दिख रहा है कि ये इसके ट्रू एक फॉल्स रूट्स हमें इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं, जिसको हम रिजॉइड्स का नाम देते हैं। स्टॉलन है बीच में कनेक्शन जिसको बोलते हैं, ऊपर स्पोरेंजियम बॉडी है जिसके अंदर स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। ये स्पोर्स वही हैं जो इसके लिए गैमेट्स का काम करते हैं। किसका काम करते हैं? गैमेट्स का अपना रोल प्ले जो है वो कर रहे हैं, ठीक है। स्पोरेंजियोस्पोर दूसरा, दिस इज द स्पोरेंजियोस्पोर, जो एक, एक यहाँ नेटवर्क ऑफ हाइफे भी हमें शो करेगा, माइसेलियम भी शो करेगा, उसके बारे में भी अभी हम लोग बात करें। तो बेसिकली ये दिखाना, स्लाइड दिखाना एक पर्पस ये है कि ये एक स्ट्रक्चर जब हम इसको जूम करेंगे ना तो ये ऐसा स्ट्रक्चर हमें दिखाएगा, ठीक है, राइट। फंगस की बॉडी जो होती है, <clears throat> एक बात और इसी स्ट्रक्चर से, बॉडी ऑफ फंजाई जिसको हम किसका नाम देते हैं, mycelium, right. Body of fungi जिसको हम नाम देते हैं किसका, माइसेलियम का, राइट। स्ट्रक्चर आगे हम लोग बात करेंगे, लेकिन आपको ये माइसेलियम वर्ड जो है वो पता होना चाहिए, ठीक है। माइसेलियम किससे बनते हैं, माइसेलियम कैसे बनते हैं? माइसेलियम बनते हैं formed by the network of hyphae, network of hyphae, ठीक है। हाइफे के नेटवर्क जो है वो क्या बनाते हैं, माइसेलियम बना रहे हैं। Formed by the network of hyphae is called mycelium. Hyphae भी बोलते हैं इसको, ध्यान रखिएगा, या फिर हाइफा भी, हाँ इसको आप ए भी, आप ए ही यूज करें वो ज्यादा सही है, राइट, हाइफा, ठीक है जी। तो हाइफा हो गया, इसको हम हाइफे बोल देते हैं, हाइफे या hypha. So body of the fungus mycelium, body of, uh, fungi is called the mycelium. Mycelium formed by the network of the hyphae. अभी दिखाऊंगा मैं स्ट्रक्चर में आपको स्पेसिफिकली जिसमें हम माइसेलियम और इसके बारे में बात करेंगे। कुछ हैबिटेट्स होते हैं इसके, राइट। जैसे एक मैं नाम बताऊं आपको इसका, जैसे कि कॉप्रोफिलस, राइट, कॉप्रोफिलस। अब ये जो कॉप्रोफिलस होती है ये कहां ग्रो करती है? Grow on dung, grow on dung, ठीक है जी, ग्रो ऑन डंग। मैंने कहा कि ये कॉस्मोपॉलिटन है, मैंने कहा कि ये सब जगह हमें देखने को मिल रही है। तो जब हमने बेसिक एक एग्जाम्पल लिया, किसका एग्जाम्पल लिया हमने, डंग का एक एग्जाम्पल ले लिया, उसको हमने बोला कॉप्रोफिलस, ठीक है, कॉप्रोफिलस। वेट, आज स्पेलिंग्स में क्या हो गया, कॉप्रोफिलस, ठीक है जी, कॉप्रोफिलस। सो कॉप्रोफिलस कहां ग्रो कर रही है, they grow on the dung, right. इसके अलावा जैसे एक मैं एग्जांपल बताऊं आपको, केराटिनोफिलस, केराटिनोफिलस, केराटिनोफिलस जो होती है, केराटिनोफिलस कहां ग्रो करती है, जैसे हेयर्स हो गए, केराटिन होता है ना, नाम से देखो केराटिन, केराटिन प्रोटीन होता है, तो ये कहां ग्रो करती है, ग्रो ऑन हेयर्स, ठीक है, नेल्स में होता है, नेल्स में, हेयर्स में, वहां पे हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। हेयर्स बोल सकते हो आप इसमें, स्किन बोल सकते हो आप इसमें, दूसरा वर्ड स्किन हो गया, तो ये वहां हमें देखने को मिलते हैं। कॉस्मोपॉलिटन हम बोल रहे हैं ना इसको, इसलिए हम इसको नाम दे रहे हैं। एक होता है एपिजाइलिक, क्या होता है, एपिजाइलिक ऑन वुड, एपिजाइलिक। कुछ एग्जाम्पल, मतलब छोटे छोटे एग्जाम्पल जो है मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूं कि जैसे कॉप्रोफिलस हो गया, डंग के ऊपर हो गया हमारा, ठीक है जी। केराटिनोफिलस किसके ऊपर, ग्रो ऑन हेयर्स, या फिर जिसको हम स्किन भी बोल सकते हैं, हॉर्न्स होते हैं वहां पे हमें देखने को मिलते हैं। एपिजाइलिक तीसरा नाम बोला हमने कौन सा, ऑन वुड। मतलब these are the few example जो यार हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। बार्क होती है ना, बार्क, जैसे शुरुआत में मैंने आपको एक फिगर भी दिखाई थी, राइट, बार्क दिखाऊंगा अभी, फिगर अभी दिखाई नहीं, दिखाऊंगा दिखाऊंगा, ठीक है। आ, वो भी एक तरह की कॉर्टिकोलस, एक, एक इसमें स्पीशीज जो हमें देखने को मिलती है, जीनस जो देखने को मिलती है, वो फंगस की हमें कहां देखने को मिलती है, बार्क के ऊपर देखने को मिलती है, ठीक है। क्या बोला मैंने, कॉर्टिकोलस जो हमें कहां देखने को मिलेगी, ऑन दी बार्क, कॉर्टी या कॉर्टाई कॉलस ऑन बार्क। सो भाई ये हमारे कुछ नाम है, जैसे कि कॉप्रोफिलस, केराटिनोफिलस, एपिजाइलिक, कॉर्टिकोलस, बार्क पे, वुड पे, स्किन पे, डंग पे, ऐसे और भी बहुत सारी होती हैं, राइट, आप पढ़ेंगे जिनके बारे में। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं उनमें से एक आध जिसके बारे में हम लोग यहाँ बात कर रहे हैं। प्लांट बॉडी की अगर बात करूं मैं, एक्सेप्शनली यूनिसेल्युलर, हाउएवर इसकी जो मतलब बॉडी है, प्लांट बॉडी से मतलब है कि जो इसकी बॉडी बन रही है किस तरह से, वो एक्सेप्शनली यूनिसेल्युलर जो नॉन माइसेलियल होगा। However they may form a pseudomycelium by budding, जैसे कि यीस्ट में हमें देखने को मिलता है, कुछ उसका एग्जाम्पल जो है यहाँ पे बताया गया है। जैसे कि the plant body of the true fungi like eumycota, eu means true, eu means, eu means क्या होता है, ट्रू। तो ट्रू माइकोटा, माइकोटा मतलब जो वर्ड आया किसके लिए, फंगाई, फंजाई के लिए, that is filamentous thalloid called mycelium. क्या होता है उसके ऊपर, filamentous thalloid, thallus like structure, right. This is the hyphae. अभी मैं बता रहा था ना आपको कि नेटवर्क ऑफ हाइफे जो है माइसेलियम बनाते हैं। अभी मैंने आपको क्या बोला कि जो नेटवर्क ऑफ हाइफे है वो माइसेलियम बनाते हैं। जरा ध्यान से देखिए, ये माइ-, ये हाइफे हो गए, ठीक है, these are the hyphae. ये सारे हाइफे ये एक थैलस थैलॉइड है, थैलस लाइक है। थैलस लाइक मतलब समझते हैं, थैलॉइड का मतलब समझते हैं, थैलॉइड बच्चों, तो थैलॉइड का मतलब होता है thallus like. Thalloid means thallus like, thallus like means जहां पे हमें कोई भी डिफरेंस देखने को ना मिले, मतलब एक जैसा दिखेगा। आसान शब्दों में कहूं तो कैसा दिखेगा ये, एक जैसा दिखेगा पूरा का पूरा, थैलॉइड लाइक। देखो सारा एक जैसा दिख रहा है ये नीचे तक। So there is a no difference between like a root, shoot वगैरह, इसमें हमें कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा, थैलॉइड लाइक मिल रहा है, ठीक है, थैलस लाइक देखने को मिल रहा है, पूरा का पूरा एक जैसा देखने को मिल रहा है। So here we have the hyphae and this hyphae are coming from here, this region, spore producing this structure. ये इसका पूरा का पूरा रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर हो गया। कैसा स्ट्रक्चर होता है ये इसका, जिसको हम इसको रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर का इसके नाम देते हैं, राइट। तो ये स्ट्रक्चर, ये हाइफे रीजन हो गया इसका। This is the region which is called the hyphae region and that one is the mycelium region जिसके बारे में बात कर रहा था। तो नेटवर्क ऑफ हाइफे, जब सारे हाइफे यहाँ पे खुल रहे हैं तो ये आगे जाके माइसेलियम को बना रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है माइसेलियम और हाई, इसकी पूरी बॉडी जो रिप्रेजेंट है किसको, हाइफे और माइसेलियम से रिप्रेजेंट है, राइट। तो देखिए जरा यहाँ पे क्या है, तो filamentous thalloid called the mycelium which is a network of long cylinder thread like structure which is called the hyphae. ये कैरेक्टरिस्टिक है किसका, हाइफे का। कैसे होते हैं ये, they are cylinder like structure, they are long, they are cylinder, they are thread like structure, जिसको हम हाइफे का नाम दे रहे हैं। देखिए किस तरह से इस तरह के स्ट्रक्चर जो है हमें ये देखने को मिल रहे हैं, इस तरह के स्ट्रक्चर जो है सिलेंड्रिकल फॉर्म में हमें देखने को लंबे लंबे मिल रहे हैं, राइट। ये किसका एक एग्जाम्पल है, ठीक है जी। चलिए, तो फिगर आपको समझ आई होगी, अच्छी लगी होगी। एसेप्टेड और सेप्टेड जब हम बात करते हैं, विदाउट सेप्टम, सेप्टम इनकी बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो एसेप्टेड यानी कि without septum, septum is like a division, right. Septum क्या होता है, सेप्टम एक तरीके का हमें डिवीजन देखने को मिलता है, जैसे हम अपनी बॉडी में भी देखते हैं कि सेप्टम एक डिवाइड कर रहा है। तो विदाउट सेप्टम या विद सेप्टम कैसा स्ट्रक्चर है वो डिपेंड करता है। एसेप्टेड जैसे हम बात करते हैं तो विदाउट सेप्टम, राइट, जो डिवीजन है हमें, अ, मॉलिक्यूल्स के डिवीजन, अ, मॉलिक्यूलर मूवमेंट किस तरह से हो रही है इसके सेल साइटोप्लाज्म के अंदर, वो देखता है क्या, सेप्टम।
Continuous tubes filled, aseptate, you know like continuous tubes filled with multinucleated cytoplasm. जब एसेप्टेड है तो एसेप्टेड होने पे क्या होगा, एक कॉन्टिन्यूस ट्यूब जो है फिल्ड होगी विद मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म। एक कॉन्टिन्यूस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो है हमें इनकी बॉडी के अंदर देखने को मिलेगा, राइट। कुछ एक रफ स्ट्रक्चर मैं आपको यहाँ पे बना के दिखा रहा हूँ। तो एक कॉन्टिन्यूस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो है मल्टी न्यूक्लिएट हमें इसके अंदर देखने को मिलेंगे। मान लीजिए कि बहुत सारे जो है ये न्यूक्लियस जो है ये हो गए। तो describe as a coenocytic as in lower fungi, जिनको हम फाइकोमाइसिटीज के अंदर पढ़ेंगे। और मैं स्ट्रक्चर आपको दिखाऊंगा इसका कि एसेप्टेड स्ट्रक्चर हमें कैसा देखने को मिलता है और सेप्टेड स्ट्रक्चर कैसा देखने को मिलता है। तो एक इसको हम द कॉन्टिन्यूस ट्यूब जो है वो फिल्ड होगी किसके साथ, विद मल्टी न्यूक्लिएटेड साइटोप्लाज्म के साथ। बहुत सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे और ये जो पूरा का पूरा रीजन हो गया इसका, मान लीजिए कि ये साइटोप्लाज्म हो गया। That describe at the choanocytes, इनको क्या बोलते हैं, coenocytic, which comes in a lower fungi, जिसको हम फाइकोमाइसिटीज का नाम देते हैं। देखिए स्ट्रक्चर आ गया बहुत ही शानदार, जो मैं आपको बता रहा हूं कि मैं स्ट्रक्चर दिखाऊंगा। Septate, septate having septum, septum मतलब एक तरीके से डिवीजन, पार्टीशन हमें देखने को मिलेगा as in higher fungi, for example ascomycetes, basidiomycetes, deuteromycetes, ये हमें देखने को मिलेगा किसमें, दैट इज इंपॉर्टेंट पॉइंट। मैं आपको बता रहा हूं कि जब हम इनके जनरल कैरेक्टर्स को अभी डिस्कस कर रहे हैं, जब हम इनकी वेरियस क्लासेस को डिस्कस करेंगे ना, तो वहां पे जैसे पॉइंट आएगा कि एसेप्टेड फंजाई, क्या पॉइंट आएगा, एसेप्टेड फंजाई। पॉइंट आएगा septa, they have a septa, यानी कि septa is present, septate, right. तो आपको देखते समझ जाना है कि यहां कब डिवीजन की बात हो रही है और कब डिवीजन की बात नहीं हो रही। तो जब भी हम एसेप्टेड बोलेंगे तो एसेप्टेड में हमें कैसा देखने को मिलेगा, जरा ध्यान से देखिए इस स्ट्रक्चर को, जहां पे सेप्टम प्रेजेंट है और जहां पे सेप्टम प्रेजेंट नहीं है, जिसको हमने क्वानोसाइटिक हाइफे का नाम दिया। क्या नाम दिया उसको हमने, क्वानोसाइट्स का नाम दिया। अभी हमने बात की थी किसके बारे में, क्वानोसाइटिक। सो क्वानोसाइट हमें देखने को मिल रहा है जहां पे न्यूक्लियस जो है देख सकते हैं साइटोप्लाज्म के अंदर फ्रीली जो है वो पड़े हुए हैं एक तरह से। यहां दूसरी तरफ सेप्टेड हाइफे जहां मल्टी न्यूक्लिएटेड तो प्रेजेंट है लेकिन सेप्टम प्रेजेंट है, एक डिवीजन हमें यहां पे देखने को मिल रहा है मल्टी न्यूक्लियसेस के बीच में, जबकि यहां पे हमें कोई भी डिवीजन जो है देखने को नहीं मिल रहा। बेसिकली न्यूट्रिएंट्स को अलाउ करना साइटोप्लाज्म के अंदर एक से दूसरी जगह, ये इनका फंक्शन हमें देखने को मिलता है, राइट। तो सेप्टेड और एसेप्टेड, आई होप कि आपको ये चीज जो है बहुत अच्छे से समझ आई हो बच्चों, ठीक है। The cell wall of fungi is mainly made up of chitin polysaccharides, ठीक है जी, काइटिन पॉलीसैकेराइड्स। तो सेल वॉल जो फंगस की बन रही है कैसे बन रही है, पॉलीसैकेराइड्स की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, किसी चिटिन या फिर काइटिन के बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए, राइट। काइटिन मतलब एक तरह का फंगस में जो सेलुलोज होता है, एक तरह का काइटिन वो हो गया। काइटिन क्या होता है, फंगस में जो सेलुलोज मिल रहा है एक तरह का वो हो गया, इसको बोलते हैं फंगस सेल्यूलोज, ठीक है, बहुत वर्ड्स बताऊंगा आपको एक से एक। फंगस सेल्यूलोज, पॉलीसेकेराइड मतलब एक तरह की जो, अ, शुगर जिसको हम लोग बोल रहे हैं वो शुगर हो गए। रिजर्व फूड पार्टिकल्स की बात करें दैट इज ग्लाइकोजन एंड और लिपिड जो है हमें इनके अंदर देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो reserve food particles is glycogen और लिपिड जो है हमें इनके अंदर देखने को मिलते हैं, राइट। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की बात करें या सॉरी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की बात करें तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में हमें फ्रैगमेंटेशन के थ्रू देखने को मिलेगा। फ्रैगमेंटेशन आप लोग समझते हैं जिसको हम बडिंग का नाम देते हैं। फ्रैगमेंट्स हो जाएगा, जैसे कि आपने अभी देखा ना कि जो आप लॉन्ग ट्यूब जो आप देख रहे थे जिस तरह से हाइफे की है ना, आपने नीचे भी स्ट्रक्चर उसका देखा तो उसका फ्रैगमेंट हो जाएगा, फ्रैगमेंटेशन देखने को मिलता है। बडिंग हमें यीस्ट में देखने को मिलती है, फिजन हमें यीस्ट में देखने को मिलता है। तो इस तरह से वेजिटेटिव प्रोपेगेशन जो है हमें देखने को मिलेगा, राइट। ये चीज आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो जूओस्पोर्स बताऊंगा आपको किस तरीके से फॉर्म होता है। अभी बेसिक स्ट्रक्चर से, they are thin walled flagellated motile spores endogenously formed within a zoosporangium. Endogenously मतलब उनके अंदर की तरफ जो है वो फॉर्म्ड होंगे। एंडोजीनियसली से मतलब है अंदर जो है स्पोर्स फॉर्म होंगे, अंदर की तरफ जो है स्पोर्स जो है वो फॉर्म होते हुए आपको दिखेंगे, अंदर की तरफ जो है स्पोर्स फॉर्म होते हुए आपको दिखेंगे, राइट। तो इसके अंदर क्या हो गए, स्पोर्स हो गए। इसके अंदर क्या हो गए, स्पोर्स हो गए एंडोजीनियसली, ठीक है। Formed within a zoosporangium, that is zoosporangium में aquatic fungi members of the class Oomycetes में हमें देखने को मिलेगा। आएगा ना जब वन बाय वन सबको अच्छे से डिस्कस करेंगे, राइट, ध्यान रखिएगा। ठीक है, आपका एक तरीके से ये zoosporangium हमें दिखा रहा है स्पोरेंजियोस्पोर्स और aplanospores, these are thin walled and non motile spores formed in a sporangium. जैसा कि स्पोरेंजियम मैंने दिखाया ना अभी, उसी तरीके से स्पोरेंजियम के अंदर भी सेम स्ट्रक्चर जो है उसका वैसा ही हमें देखने को मिलेगा, राइट, ठीक है जी। तो जैसे कि ये एक मान लीजिए स्ट्रक्चर हो गया, ये जो है एक स्ट्रक्चर हो गया किसका, स्पोरेंजियम का, और इसके अंदर क्या हो गए, स्पोर्स हो गए, स्पोरेंजियोस्पोर्स हो गए, ठीक है। करेंगे डिस्कस को इसको आगे। सो दे मी यूनिन्यूक्लिएटेड और मल्टी न्यूक्लिएटेड हो सकते हैं। Members of the class Zygomycetes, mycetes, you know like Rhizopus, Mucor, उनके अंदर हमें देखने को मिलेगा। तो बच्चों ये जो स्ट्रक्चर कुछ इसी तरीके से इसका देखने को मिलेगा। इसके अंदर हो गए हमारे स्पोर्स प्रेजेंट हो गए इस बॉडी के अंदर, और नीचे जो है आपका वो एक, एक हाइफे रीजन हो गया इसका, ये वाला रीजन जो है इसको आप हाइफे मान लीजिए, ये हो गया इसका हाइफे, ठीक है, ये हाइफे रीजन हो गया। ये अंदर इसके क्या हो गए, ये अंदर हो गए इसके सारे स्पोर्स, ठीक है, ये हो गए अंदर स्पोर्स। तो ये एक रीजन इस तरह से हमें इनके अंदर देखने को मिलेगा। और जिसके अंदर स्पोर्स प्रेजेंट है उसको हम क्या बोलेंगे, स्पोरेंजियोस्पोर्स, है ना। क्या बोलेंगे इसको, स्पोरेंजियम या फिर स्पोरेंजियोस्पोर्स। इसको हम स्पोरेंजियम का नाम भी देते हैं। तो ये हो गया आपका स्पोरेंजियम जिसके अंदर प्रेजेंट है। स्पोर्स के अंदर जिसके अंदर प्रेजेंस वो हो गया स्पोरेंजियम। हाइफे हो गया नीचे, नीचे आके नेटवर्क किसका बनाएगा ये, माइसेलियम का, जानते हैं ये चीज आप, राइट। एक रफ स्ट्रक्चर आपको मैं बता रहा था इसका। कॉनिडिया फॉर्म करता है, एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं, कॉनिडिया बनाता है ये, एक्सोजीनियसली जो है ये प्रोड्यूस होंगे, बाहर की तरफ जो है प्रोड्यूस होते हैं। In some fungi the spores are borne freely on the tips of the special branches of mycelium. जैसे मान लीजिए कि ये कोई माइसेलियम की जो है हमें ब्रांच देखने को मिल रही है और इसके ऊपर जो है कॉनिडियोफोर्स जो है वो हमें देखने को मिलेंगे, कॉनिडिया और कॉनिडियोफोर्स, कॉनिडियोफोर्स के अंदर होंगे कॉनिडिया। तो the spores are formed are called the conidia. जैसे हमें कहाँ देखने को मिलता है, पेनिसिलियम्स की बॉडी के अंदर देखने को मिलता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, पेनिसिलियम की बॉडी में। तो conidia, in some fungi the spores are borne freely on the tips of special branches which is called the mycelium and this is called the conidiophores. क्या नाम दिया जाता है इनको, कॉनिडियोफोर्स का नाम दिया जाता है। And the spores thus forms are called conidia. तो ये क्या हो गए आपके, एक तरह से ये हो गए कॉनिडिया, ठीक है। ये मैं स्पोर्स बनाऊंगा, जब आपको स्ट्रक्चर दिखाऊंगा ना तब हम लोग इसके बारे में बच्चों डिस्कस करेंगे डेफिनेटली, ठीक है जी। तो ये एक बात हुई, ये एक स्ट्रक्चर हुआ इसका। चलिए, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में except for deuteromycetes the sexual reproduction is found in all groups of fungi. सभी ग्रुप्स में हमें देखने को मिलता है ये, किसको छोड़ के, एक्सेप्ट, क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, राइट, एक्सेप्ट द ड्यूटेरोमाइसिटीज। यहां से जो है क्वेश्चन एक फ्रेम होता है। तो फंगस इम्परफेक्ट फंजाई भी इसलिए इसको बोलते हैं, इसका नाम होता है फंजाई इम्परफेक्ट या इम्परफेक्ट फंजाई। क्यों? क्योंकि इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो एब्सेंट होता है। Sexual reproduction is by oospores, ascospores and basidiospores. The various spores are produced in distinct structure which is called the fruiting body. Initially मैंने आपको एक बॉडी बताया था जहाँ पे हमने फ्रूटिंग बॉडी का नाम दिया था। अभी जो हमने इससे पहले वाले लेक्चर में बच्चों बात की थी, राइट, मैंने आपको वहां पे एक फ्रूटिंग बॉडी का डायग्राम जो था बताया था। तो फ्रूटिंग बॉडी जो स्पोर्स फॉर्म कर रही है उसको फ्रूटिंग बॉडी का नाम देते हैं। वो नहीं कि जो फ्रूट फॉर्म करे, ऐसा नहीं समझना, उसको हम फ्रूटिंग बॉडी का नाम देते हैं जो स्पोर्ट्स इनके फॉर्म करते हैं। Is that clear? चलिए आगे बात करते हैं इसके अंदर, राइट। चलिए, तो ये थे कुछ जनरल कैरेक्टर्स बच्चों जिनके बारे में हमने यहाँ पे बात की। अब अगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे इसकी वन बाय वन सभी क्लासेस को लेके, और वहां पे मैं आपको एक एक पॉइंट को इतने अच्छे से डिटेल में हम लोग क्लियर करेंगे कि आपके कोई भी डाउट जो है इसके अंदर नहीं बचेंगे। ये थे कुछ आपके जनरल कैरेक्टर्स किसको लेके, Kingdom Fungi माइकोटा को लेकर। किंगडम माइकोटा जिसका नाम है, and the study of fungi is called mycology, right. So हमने जैसे बात की अपने प्रीवियस सेशन में learners about the general characteristics of the fungus. मैं यहाँ थोड़ा सा और डिटेल में आपको थोड़ी सी चीज़ें बताना चाहता हूँ। हालांकि अपने प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी इस वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के बारे में, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। मैं आपको बात बताऊं कि यहाँ कई टर्म्स ऐसी आएंगी जिसको समझना बहुत ज़रूरी है, राइट। मैंने आपको कहा ना कि मैं आगे उनको बताऊंगा, जैसे कि हमने प्रीवियस सेशन में अपने बात की कि हम आगे उसको डिस्कस करेंगे, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं जो समझानी आपको बहुत ज़रूरी है, नहीं तो वो डायरेक्ट वर्ड आएगा। एनसीईआरटी क्या है? NCERT is like a coded. उस कोडेड को डिकोड करना बहुत ज़रूरी है। तो उसको डिकोड करने के लिए ही मैं आपको यहाँ कुछ चीज़ें, कुछ डायग्राम्स आसान बना के दिखाऊंगा। रिप्रोडक्शन बेसिकली फंगस में बड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता है बच्चों को, तो उसको किस तरह से सिंपलर वे में हम लोग समझ सकते हैं वो मैं आपको इस लेक्चर में बताऊंगा। जैसे कि हम लोगों ने बात की थी बच्चों की वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में कि फ्रैगमेंटेशन के थ्रू, बडिंग के थ्रू, फिजन के थ्रू या आमतौर पे हमें फंगस में देखने को मिलता है, राइट। तो ये तो हम डिस्कस कर चुके थे। उसके बाद जब हमने बात की थी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में, जैसे कि स्पोरेंजियोस्पोर्स या एप्लानोस्पोर्स या जूस्पोर्स जो हमें देखने को मिलते हैं। अब स्पोर्स एक तरह के गैमेट्स जो मैंने आपको बताए, इनके अपने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जरा उनके बारे में जानते हैं। Asexual reproduction, they are thin walled flagellated motile spores. ये एक तरह से इसके गैमेट्स का काम करते हैं। क्या कहा मैंने? एक तरह से इसके गैमेट्स का काम करते हैं। So the thin walled flagellated, flagella present है, मोटाइल स्पोर्स हैं और एंडोजीनियसली फॉर्म्ड होते हैं विद इन द जूओस्पोरेंजियम। जैसे हमने बात करी थी ना स्पोरेंजियोस्पोर्स के बारे में, स्पोरेंजियोस्पोर्स को हमने डिस्कस किया था। उसी तरह से यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि इसको जूओस्पोरेंजियम को, जैसे कई एक्वेटिक फंजाई होते हैं, मेंबर्स ऑफ क्लास ओमाइसिटीज में हमें ये देखने को मिलते हैं। ठीक है जी, चलिए अब जरा ये देखिए, जैसे आपने देखा होगा स्पोरेंजियोस्पोर्स को मैंने एक रफ डायग्राम भी आपको प्रीवियस लेक्चर में शायद बताया था इसके बारे में, या एप्लानोस्पोर्स हम इनको नाम देते हैं। They are thin walled non motile spores. कैसे होते हैं ये? थिन वॉल्ड कवरिंग जो है एक तरह से बहुत महीन कवरिंग है इसके सराउंडिंग, नॉन मोटाइल होते हैं ये, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा, नॉन मोटाइल होते हैं। And spores are formed in a sporangium. ये स्पोरेंजियम क्या होता है? This is the structure of sporangium. ये स्ट्रक्चर दिख रहा है ना आपको, ये हो गया इसका स्पोरेंजियम।
कौन सा स्ट्रक्चर हो गया ये? स्पोरेंजियम स्ट्रक्चर हो गया बच्चों। और ये जिसके ऊपर ये कनेक्टेड है and that region is called sporangiospores. ये कौन सा रीजन हो गया? स्पोरेंजियोस्पोर्स। और ये अंदर क्या हो गए? इसके स्पोर्स हो गए। अब ये देखिए यहां से ये देख, दिख रहा होगा आपको किस तरह से इनको फेवरेबल कंडीशन मिलते हैं, स्पोरेंजियोस्पोर्स जो है वो बाहर आ गए, ये माइसेलियम बनाएंगे और माइसेलियम बना के ये आगे जाके दोबारा से इस स्पोरेंजियोस्पोर्स को और स्पोरेंजियम को फॉर्म करेंगे। So they may be uninucleated और मल्टी न्यूक्लिएटेड, लेकिन यहां जो आपको देखने को मिल सकते हैं कई ये मल्टी न्यूक्लिएटेड जो है देखने को मिल सकते हैं। कहां हमें देखने को मिलेगा तो आप समझ जाइएगा, जैसे आएगा कि जाइगोमाइसिटीज जब आप पढ़ रहे होंगे, लाइक राइजोपस जब आप पढ़ रहे होंगे तो वहां पे लिखा होगा कि रिप्रोडक्शन बाय स्पोरेंजियोस्पोर्स। जब हम आगे पढ़ रहे होंगे ना तो वहां डायरेक्ट वर्ड आएगा बच्चों, वहां लिखा होगा कि रिप्रोडक्शन बाय स्पोरेंजियोस्पोर्स, तो या फिर ए सेक्शन आपका ए प्लानोस्पोर्स। तो ये चीजें आपको समझनी है वहां पे कि हम इस तरह के एक स्ट्रक्चर के बारे में बात कर रहे हैं और ये उसका कैरेक्टरिस्टिक है। ठीक है बच्चों, आगे कॉनिडिया। कॉनिडिया, अब कॉनिडिया में क्या होगा? In some fungi the spores are borne freely on the tips of special branches of mycelium which is called conidiophores. एक स्पेशल ब्रांच पे हमें देखने को मिल रहा है। और कैसी होती है बच्चों वो स्पेशल ब्रांच? जैसे कुछ ऐसे समझिए, मैं आपको एक रफ स्ट्रक्चर बना के दिखा रहा हूं, मतलब कुछ ऐसा ही दिखता है, it's not a rough like, ऐसा ही ऐसा ही ये हमें देखने को मिलेगा। अब देखिए कैसी ब्रांच है ये, कॉनिडिया कहाँ है बच्चों? ये रहे conidia. This is the structure of किसका? कॉनिडिया। ठीक है, this is the structure of conidia, right. और ये वाला जो स्ट्रक्चर है ना आपका, this one, this is the structure is called the, uh, the special branches of mycelium is called conidiophore. क्या बोलते हैं इसको? कॉनिडियोफोर का नाम देते हैं। Is that clear? देखिए जरा स्ट्रक्चर को ध्यान से, ये हो गया हमारा कॉनिडियोफोर्स। अब क्या होगा, यहां से ये जो कॉनिडिया है ये बाहर आ जाएंगे, यहां से ये जो कॉनिडिया की बात कर रहे हैं हम, ये बाहर आ जाएंगे कॉनिडिया, ये एक्सोजीनियसली है वैसे भी ये तो। अब ये क्या करेंगे उसके बाद, ये जर्मिनेट करेंगे, इनके अंदर जर्मिनेशन होगा और जर्मिनेशन होने के बाद क्या होगा, ये नया माइसीलियम बनाएंगे। क्या बनाएंगे? माइसीलियम बनाएंगे। ठीक है, तो ये चीज हमें इसमें देखने को मिलेगी। ये कॉनिडिया है, एक्सोजीनियसली है, they formed called as a conidia and the tip of the special branch which is called the conidiophore exogenously आपको देखने को मिल रहे हैं। जर्मिनेशन करेंगे, ये जर्मिनेशन करके क्या होगा, जर्मिनेशन करके माइसीलियम बनाएंगे। क्या बनाएंगे? जर्मिनेशन करके माइसीलियम फॉर्म करेंगे। क्या करेंगे? माइसीलियम एक स्ट्रक्चर फॉर्म करेंगे। पढ़ा था ना कि नेटवर्क ऑफ हाइफे, राइट। और उसके बाद क्या होगा, आगे जाके ये दोबारा से जो है ये स्ट्रक्चर जो है उसमें हमें देखने को मिलेगा। Is that clear? Conidia are formed at the tip of conidiophores. Yes, we know that point. The formation of conidia takes place, ध्यान से सुनो, the formation of conidia takes place, formation of conidia takes place exogenously, takes place exogenously, है ना। कहां हो रहा है, मैंने क्या कहा अभी कि कॉनिडिया का जो फॉर्मेशन हो रहा है वो एक्सोजीनियसली हमें देखने को मिल रहा है। बच्चों ये ध्यान से सुन, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने बताई है आपको। ये बता, ये स्ट्रक्चर बनाने का मेरा यहाँ पे पर्पस ही ये है कि आपको पता लगे कि कॉनिडिया एक्सोजीनियसली फॉर्म हो रहे हैं। तो कुछ फंजाई में स्पोर्स आर बॉर्न फ्रीली, ठीक है, फ्रीली है, ये फ्री एंड पे है, on the tips of the special branch and that tip is called conidiophores. मैं ये क्यों बता रहा हूं, मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि डायरेक्ट लाइन आएगी आगे कि कॉनिडियोफोर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। तो आपके हाइपोथेटिकली एक इमेज बननी चाहिए बच्चों, एक स्ट्रक्चर बनना चाहिए कि हम यहां कॉनिडियोफोर किसको बोल रहे हैं, हम यहां कॉनिडिया किसको बोल रहे हैं। आपके वहां यही मैं डिकोड करने वाली जो लाइन बता रहा हूं ना, ये वही डिकोड करने वाली बात है बच्चों। तो this is a conidiophore, the spores are the formed are called conidia. In spores को हम क्या नाम दे रहे हैं, conidia. Penicillium, the best example of this is the Penicillium. तो ये एक स्ट्रक्चर जो है हमें देखने को मिलेगा, जैसे माइसेलियम है, कॉनिडिया है, जर्मिनेशन हो रहा है, ठीक है, यही चीज जो है हमें इनके अंदर देखने को मिलेगी। Sexual reproduction except for deuteromycetes, ये तो बात नहीं है सेक्सुअल की। Sexual reproduction, the sexual reproduction is found in all groups of fungi, की लाइन है, sexual reproduction is found in all groups of fungi. Sexual reproduction is oospores, ascospores and basidiospores. The various spores are produced in distinct structure called fruiting body. ये फ्रूटनिंग बॉडी वो बॉडी नहीं है जो मैंने पहले ही बताया था आपको कि भाई फ्रूट्स फॉर्म हो रहे हैं। फ्रूटनिंग बॉडी जो स्पोर्स बना रही है उसके, ठीक है। तो the various spores are produced in a structure and that structure is called fruiting body. कहीं उसको समझ लो कि इसके ऊपर बनाना, ऑरेंजेस, एप्पल, मैंगो मिलेंगे, ऐसा मत समझना, ठीक है, राइट। चलिए, गैमेटेंजिया, क्या होता है गैमेटेंजिया का मतलब? एक ऐसा स्ट्रक्चर जहां पर गैमेट्स फॉर्म होते हैं। क्या होता है gametangia? Structure where gametes are formed. Is that clear? क्या बोला मैंने? गैमेटेंजिया, नाम से ही देखो, स्ट्रक्चर इन विच गैमेट्स या structure where gametes are formed in sexual reproduction में जहां पे गैमेट्स का फॉर्मेशन हो रहा है उनको हम नाम दे रहे हैं किसका? गैमेटेंजिया का। यहां पता है कुछ स्टेप्स होते हैं, मैं आपको एक चीजें और बताना चाहूंगा। यहाँ पे, यहाँ पे हमें कई स्टेप्स देखने को मिलते हैं फंगस में, मतलब तीन स्टेप्स हमें देखने को मिलेंगे जब भी आप फंगस की बात करोगे ना। फंगस में हमें तीन स्टेप्स देखने को मिलते हैं। इन फंगस, इन फंगस हमें तीन स्टेप्स देखने को मिलेंगे। कौन कौन से होंगे? प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी, मेयोसिस। हमने तीन स्टेप्स बोले मैंने आपको, कौन कौन से? प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी और मेयोसिस। तीन स्टेप्स में हमें ये देखने को मिलेगा इसके अंदर। प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी, मेयोसिस, मेयोसिस। तीन स्टेप्स जो हैं हमें इनके देखने को मिलेंगे फंगस में। हमें गैमेटेंजिया क्या बताया? गैमेटेंजिया बात की हमने, structure where gametes are form या structure in which gametes are formed आप बोल सकते हो ड्यूरिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है ना। सबसे पहले प्लाज्मोगैमी, दो हैप्लोइड सेल्स होती हैं हमारे पास और उन हैप्लोइड सेल्स के प्रोटोप्लास्ट का फ्यूज होना, ठीक है। दो हैप्लॉइड सेल्स है हमारे पास, ले लेते हैं हैप्लॉइड सेल। सर हैप्लॉइड सेल्स कैसे, जरा ये भी बताइए। हैप्लॉइड सेल से मेरा मतलब है कि यहां मान लीजिए कि हमारे पास ये एक एन नंबर और ये एक एन नंबर। भाई बोलते हो ना कि एन जो रिप्रेजेंट करता है बच्चों वो हैप्लॉइड को रिप्रेजेंट करता है, पढ़ा है ना सर? बिल्कुल पढ़ा है, एकदम क्लियर है। दूसरा जो आपका टू एन होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है? डिप्लॉइड को रिप्रेजेंट करता है। करता है नहीं करता सर? बिल्कुल करता है, ये चीज भी एकदम क्लियर है। मैंने क्या कहा कि तीन स्टेप्स हमें देखने को मिलेंगे इन फंगस, थ्री ही स्टेप्स हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है जी। कौन कौन से? नंबर वन प्लाज्मोगैमी। सबसे पहले प्लाज्मोगैमी के बारे में बात करते हैं। मैंने कहा कि हमारे पास दो गैमेट्स है, ठीक है, इन दोनों गैमेट्स का फ्यूज होना। तो जब ये दोनों गैमेट्स फ्यूज होंगे, एन एन है तो एन एन मिलके क्या बना देंगे? टू एन बना देंगे ना। क्या बना देंगे? मतलब टू एन, मतलब दोनों आपस में सबसे पहले फ्यूज हो रहे हैं। तो जब ये आपस में दोनों फ्यूज हो रहे हैं इसको हम क्या बोलते हैं?
प्लाज्मो, दूसरे कलर से लिखते हैं, थोड़ा सा वेरिएशन लाते हैं ना, अच्छा लगेगा। चलिए क्या बोलते हैं, प्लाज्मोगैमी। क्या बोलते हैं इसको, प्लाज्मोगैमी। ये एक स्ट्रक्चर बनाएगा आगे जाके, this structure you know like two N, इसको बोलते हैं डाइकैरियन। क्या बोलते हैं इसको, डाइकैरियन। ये जो स्ट्रक्चर है ना, दिस इज अ डाइकैरियन, और ये आपस में मिल रहा है, ये आपस में मिल रहा है, दिस इज द स्ट्रक्चर, मतलब ये मिल रहे हैं जब आपस में, ये डाइकैरियन बना रहा है। डाइकैरियन, डाई मतलब दो, डाई मींस टू, डाइकैरियन देखो जरा वर्ड ब्रेक करो, di means two and karyon is related to the nucleus, karyon is related to the nucleus. तो ये क्या कर रहा है, दो न्यूक्लियस जो है हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। मिल रहे नहीं मिल रहे सर? बिल्कुल मिल रहे हैं, एकदम बढ़िया तरीके से मिल रहे हैं। तो दिस इज कॉल्ड डाइकैरियन, इसलिए हम इसको क्या नाम दे रहे हैं बच्चों, डाइकैरियन का। अब देखो दोनों मिले, क्या बना, टू एन बना। अब टू एन जब यहाँ पे बन रहा है, ये क्या हो रहा है यहाँ पे, इस ये जो स्टेज ये जो बन रही है ना यहाँ पे, जब अभी फ्यूज हुए नहीं है, जब ये फ्यूज हो रहे हैं, इसको बोलते हैं कैरियोगैमी। कैरियोगैमी क्या मतलब होता है कैरियोगैमी का? ब्रेक करो, ब्रेक करो, ब्रेक करो। कैरियो मतलब related to the nucleus, gamy मतलब फ्यूज्ड होना, गैमी मतलब फ्यूज्ड होना। बच्चों इसको बोलते हैं क्या, कैरियोगैमी। ठीक है, बना टू एन बना। अब क्या होगा यहाँ पे, ये जो टू एन है इसको हम दूसरा एक और टर्म क्या दे सकते हैं, सिनकैरियन। सिन भी मतलब फ्यूजन होता है, सिनकैरियन भी हम इसको कह सकते हैं। सिन मतलब भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम पे उसको फ्यूज होना ही बोलते हैं। ठीक है, सिन हो गया, फ्यूजन हो गया, इस तरह से टू एन बना। अब ये जो टू एन है ये क्या करेगा, ये म्योसिस की जो फेज है हमें शो करेगा। म्योसिस में क्या होगा, सारे जो है वो सेपरेट आउट हो जाएंगे, यानी कि एन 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 एन, एक के दो, दो के चार। क्या हुआ, क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं रिडक्शनल डिवीजन। रिडक्शन डिवीजन का नाम देते हैं इसको बच्चों, किसका नाम देते हैं, वेरी गुड, रिडक्शन डिवीजन हम इसको बोलते हैं। तो तीन स्टेप में हमें ये देखने को मिलता है। कैरियोगैमी क्या मतलब क्या होता है, फ्यूजन ऑफ न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का मिलना, हम उसको नाम देते हैं किसका, कैरियोगैमी का, या सिनकैरियन हम इसको बोल रहे हैं। तो तीन स्टेप्स में बच्चों हमें ये देखने को इस तरह से मिलता है। ठीक है, चलो कमन कमन, क्या हुआ, क्या बोला था हमने, गैमेटेंजिया क्या है, the structure where gametes are formed, ऐसा स्ट्रक्चर जहां पे गैमेट जो है वो फॉर्म्ड हो रहे हैं, राइट। उसके बाद क्या देखा हमने, मैंने कहा कि ये हमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में तीन स्टेप्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि फंगस, फंगस में प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी, मियोसिस।
उसके बाद प्लाज्मोगैमी में हम क्या देख रहे हैं, देखो प्लाज्मोगैमी में हमने क्या देखा यहाँ पे, प्लाज्मोगैमी का मतलब बोला मैंने फ्यूजन ऑफ दो प्रोटोप्लाज्म का, फ्यूजन ऑफ दो प्रोटोप्लाज्म का, दो हैप्लॉइड सेल की, ठीक है, हो गया ना फ्यूजन, दो हैप्लॉइड सेल का प्रोटोप्लाज्म आपस में फ्यूज हो गए, तो उसको बोलते हैं प्लाज्मोगैमी। अब देखो ये जो स्टेज बनी क्या बोला इसको, डाइकैरियन। डाइकैरियन से जब ये दोनों फ्यूज हुए क्या बोला इसको, कैरियोगैमी, न्यूक्लियस आपस में फ्यूज हो गए। वहां से दोनों चलते चलते क्या हुआ, मियोसिस हुआ। यहां पे क्या हुआ, मियोसिस हमें देखने को मिला। और जब मियोसिस हुआ तो क्या बोलते हैं उसको, रिडक्शनल डिवीजन का नाम देते हैं बच्चों। किसका नाम देते हैं, रिडक्शनल डिवीजन का नाम देते हैं उसको। Is that clear और नॉट सर? एकदम क्लियर। अब देखिए जरा यहां पे मेथड जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के हमें कुछ बताए गए हैं। दो तरीके से होता है बच्चों, एक होता है गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट। हाँ मैं जानता हूं ये चीजें आपको एनसीईआरटी में देखने को नहीं मिलेंगी, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने में बहुत रोल प्ले करेंगी, ठीक है। फंगस में मैंने देखा है कि बच्चों को सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में या उसका रिप्रोडक्शन समझने में बड़ी प्रॉब्लम होती है, इसलिए मैंने कहा कि हम सिंपलर वे में किस तरह से रिप्रोडक्शन को समझ सकते हैं, राइट। क्योंकि वहां डायरेक्ट लाइन लिखी हुई है, चीजें कई आपके वर्ड डायरेक्ट लिखे हुए हैं, उन वर्ड्स को डिकोड करना बहुत जरूरी है, राइट। देखो जरा, तो गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट एक होता है, उसके अलावा एक होता है गैमेटेंजियल कॉपुलेशन। आगे हम उसमें बात करेंगे, गैमेटेंजियल कॉपुलेशन को जब हम लोग डिस्कस करेंगे तब हम उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट, ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा, दिस इज गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट, ठीक है। अब देखो यहां दो चीजें हमें देखने को मिल रही हैं, मेल और फीमेल, ठीक है, दो गैमेट्स हैं बेसिकली सर, दो गैमेट्स ही होंगे, ठीक है, दो गैमेट, दो हाइफे हैं, ठीक है। अब देखो जरा, सबसे पहले यहां पे क्या हो रहा है, इनमें एक जो ये पहला स्टेप है, ठीक है जी, ये हो गया हमारा पहला स्टेप जो है हमें देखने को मिल रहा है। सबसे पहले इनके अंदर ये मल्टी न्यूक्लिएटेड हमें देखने को मिल रहा है। This is a hyphae region, this is their hyphae mycelium और द हाइफे रीजन बनेगा। यहाँ ये हमें मल्टी न्यूक्लियस इनकी बॉडी के अंदर देखने को मिल रहे हैं। This is the male body and this one is the female body. ये हो गई हमारी फीमेल बॉडी। दोनों के ही गैमेट्स का फ्यूजन होना बहुत जरूरी है। देखिए यहाँ होगा क्या कि सबसे पहले इनके ये स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर जो है जिसको आप हाइफे या माइसेलियम का नाम देते हो वो बन रहे हैं। देन उसके बाद यहाँ जो हम बात कर रहे हैं आगे कि ये एक स्ट्रक्चर प्रॉपर जो था इसका फॉर्म हो गया, ये एक हाइफे माइसेलियम जो था वो कैसे हाइफे बन गया और एक मल्टी न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर हमें इसमें देखने को मिल रहा है। मल्टी न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर के बाद हमें क्या देखने को मिल रहा है, मल्टी न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर के बाद यहाँ पे ये एक फर्टिलाइजिंग ट्यूब जो है वो बननी शुरू होगी। मेल बॉडी से देखिए फीमेल बॉडी की तरफ जो है फर्टिलाइजिंग ट्यूब जो है वो जाती हुई हमें दिखेगी, ठीक है। Fertilizing tube, why why I am calling this fertilizing tube?
मैं इसको फर्टिलाइजिंग ट्यूब इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये आगे जाके जो है ये फ्यूज करेगी। ये किसके साथ फ्यूज करते हुए देखेगी हमें, ये मेल गैमेट के साथ जाके जो है फ्यूज करेगी, सॉरी फीमेल गैमेट के साथ जाके जो है वो फ्यूज करेगी। तो गैमेट का फ्यूजन होना, गैमेट का मिलना, इसलिए इसको क्या टर्म दी गई है, इसलिए इसको टर्म दी गई है गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट। नाम से पता लग गया ना, गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट जिसको हम बोल, तो गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट मतलब गैमेट्स का आपस में मिलना। तो यही चीज हमें इसके अंदर देखने को मिल रही है। एक कमाल की बात और, जो मेल पार्ट होता है इसका नाम होता है एंथेरेडियम, ठीक है जी। क्या होता है, मेल पार्ट जो होता है, मेल पार्ट को हम क्या नाम देते हैं, एंथेरेडियम, एंथेरिडियम, ठीक है। और जो फीमेल पार्ट होते हैं, हम फीमेल पार्ट को नाम देते हैं किसका, उउगोनिया या उउगोनियम, उउगोनिया भी बोलते हैं और उउगोनियम का नाम भी इसको देते हैं। तो ऊपर नाम याद जरूर रखना है आपको, एंथेरिडियम जो मेल पार्ट है और फीमेल पार्ट जो उउगोनिया हो गए हमारे, ठीक है। दो बातें तो मैंने क्या कहा आपको कि ये मेल पार्ट हो गया, ये फीमेल पार्ट हो गया, सर एकदम क्लियर। मैच्योर एंथेरेडियम आपको देखने को अभी मिल रहा होगा, ये अभी एंथेरेडियम जो है ये मैच्योर नहीं है, इवन उगोनिया भी जो है वो मैच्योर नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले मैच्योर होंगे बच्चों, मैच्योर होंगे तभी तो गैमेट्स आगे जाके फ्यूज हो पाएंगे, है ना। आसान शब्दों में समझो तो ये आगे बने, एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि मैच्योर हो गई है। मैच्योर होने के बाद यहाँ पे एक फर्टिलाइजिंग ट्यूब निकली जो जाके इसके गैमेट्स, अपने गैमेट जो अपना न्यूक्लियस जो है इसके साथ फ्यूज कर रही है। तीन स्टेप पढ़े थे ना हमने, कौन कौन से, कि सबसे पहले आपको जो है जो प्लाज कैरियोगैमी की जो कंडीशन है वो भी हमें देखने को मिलेगी, प्लाज्मोगैमी की कंडीशन जो देखने को मिलेगी। तो फर्टिलाइजिंग ट्यूब निकल गई साहब, इसको क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजिंग ट्यूब, एफ ट्यूब लिख रहा हूं मैं इसको, ठीक है, इन शॉर्ट लिख रहा हूं मैं इसको एफ ट्यूब, ठीक है। एफ ट्यूब क्या बोला मैंने, एफ ट्यूब को मैंने बोला बच्चों fertilizing tube. Fertilizing comes out from the male part and this this fusing to the female part. अब देखो गैमेट न्यूक्लियस जो है इसका आपस में फ्यूज हो रहा है, मल्टी न्यूक्लिएट आपको देखने को मिल रहे हैं। जैसे ही वहां पे फ्यूज्ड हुआ उसने एक स्ट्रक्चर फॉर्म कर दिया, जैसे ही वहां पे फ्यूज हुआ उसने एक स्ट्रक्चर फॉर्म कर दिया, और देखो एक कॉमन, एक दोनों ने मिलके अपना एक स्ट्रक्चर जो है बना दिया। मैंने दोनों की शेप बनाई है कि ये जो मेल पार्ट की शेप है देखो उसके ऊपर भी देखने को मिल रही है आपको और यहाँ पे भी देखने को मिल रही है। तो मतलब क्या हुआ यहाँ पे, अब गैमेट जो है वो फ्यूज हो चुके हैं आपस में, ठीक है। ये जो कंडीशन होती है ना कि ये जो मिला रहे हैं इसको, इसको बोलते हैं प्लाज्मोगैमी। अभी पढ़ा ना आपने कि सबसे पहले क्या होगा, प्लाज्मोगैमी होगा। तो ये वाली कंडीशन हम कौन सी मान सकते हैं कि ये वाली कंडीशन जो हो गई हमारी प्लाज्मोगैमी हो गई, फ्यूजन ऑफ द प्रोटोप्लाज्म, है ना। इसका साइटो और उसका न्यूक्लियस जो है आपस में फ्यूज हो रहा है, तो that condition is called the plasmogamy. अब देखिए जरा प्लाज्मोगैमी हो गई हमारी, बिल्कुल हो गई सर। आगे जाके क्या हो रहा है, ये स्ट्रक्चर फॉर्म हो गया, न्यूक्लियस बन फ्यूज हो गए आपस में, तो फ्यूजन ऑफ न्यूक्लियस क्या बोला था, कैरियोगैमी। क्या होती है, कैरियोगैमी, कैरियोगैमी का नाम देते हैं हम इसको। तो ये हो गई क्या हमारी यहाँ पे कैरियोगैमी हमें देखने को मिल रही है। प्लाज्मो हुआ, प्लाज्मो के बाद क्या है, कैरियो हुआ, ये एक स्ट्रक्चर बन गया and that structure is called oospore. क्या बोलते हैं इसको, ऊओस्पोर्स का नाम देते हैं। ये जो स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ है बच्चों, देखो मैंने दोनों ही कलर से आपको शो किया है इसके अंदर, अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोनों सिर्फ ये बताने के लिए कि दोनों का फ्यूजन हुआ है आपस में, ये चीज आपको बताने के लिए कि दोनों का जो है यहाँ पे फ्यूजन हमें देखने को मिल रहा है। ऊओस्पोर्स बन गए। ये स्ट्रक्चर आपको बना के प्रैक्टिस करनी है, इट विल हेल्प यू समझने में, रिप्रोडक्शन को इनकी बॉडी में समझने में जो है आपको हेल्प करेंगे कि इसमें गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट, अभी तो एक ही बात की है हमने, अभी दूसरा गिवन, अभी दूसरी की बात करेंगे, ठीक है जी। ये हो गया। अब क्या होगा, प्लाज्मो हो गया, कैरी हो गया, सर तीसरा स्टेप कौन सा बचा, तीसरा बचा सर हमने मियोसिस के बारे में पढ़ा, अब तीसरा स्टेप होगा वहां पे मियोसिस। तो बच्चों जब ऊओस्पोर्स बन गए तो ऊओस्पोर्स बनने के बाद यहाँ पे हमें कौन सा स्टेप देखने को मिलेगा, अब होगा यहाँ पे क्या, मियोसिस, ठीक है जी, क्या होगा, मियोसिस होगा। मियोसिस में फिर वही आपके जो, जो हैप्लॉइड सेल्स हमें देखने को मिलेंगे, तो उससे क्या फॉर्म होगा, उससे जो आगे स्ट्रक्चर फॉर्म होगा and that structure is called zoospores. क्या बोलते हैं उसको, जूओस्पोर्स का नाम देते हैं। और ये आगे जाके जर्मिनेट करेंगे और जर्मिनेट करने के बाद जो है, जर्मिनेशन के बाद जो है नया माइसेलियम को फॉर्म कर देंगे, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर आगे जाके क्या कर रहे हैं, ये स्ट्रक्चर आगे जाके जर्मिनेट होंगे और जर्मिनेशन के बाद फॉर्म करेंगे किसको, माइसेलियम को, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्या स्ट्रक्चर। तो meiosis, zoospores, germination and then mycelium का स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म्ड होगा। ये गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट होता है बच्चों, इसको क्या बोलते हैं, गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट, ठीक है। बन गया, जर्मिनेशन हो गया, मैच्योर हो गया, इसका मतलब है हर एक स्पॉट जो जर्मिनेट होगा और हर एक स्पॉट जो है आगे जाके माइसेलियम का स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा। जितने भी जो जूओस्पोर्स की बात कर रहा हूं ना मैं यहाँ पे, हर एक स्पॉट जो है वो जर्मिनेट करेगा और जर्मिनेट करने के बाद माइसेलियम जो है वो फॉर्म करेगा। Okay, next gametangial copulation. Gametangial copulation में क्या होगा, this is another part of the sexual reproduction in this. तो देखिए कॉपुलेशन और गैमेटेंजियल वर्ड को जरा समझने की कोशिश करो। मिलना, कॉपुलेशन मतलब फ्यूज होना। अब किस तरह से फ्यूज होंगे ये, सबसे पहले जो यहाँ पे स्ट्रक्चर बनेगा बच्चों, सबसे पहला जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे कि हमें एक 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 उभरा हुआ सा स्ट्रक्चर जो है वो देखने को मिलता है इसके अंदर, एक उभरा हुआ सा स्ट्रक्चर से मेरा मतलब है मेल और फीमेल दोनों के ही, ठीक है, मेल और फीमेल दोनों के ही स्ट्रक्चर के बारे में मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। मान लीजिए कि ये आपका मेल स्ट्रक्चर हो गया और ये इसके अंदर न्यूक्लियस हो गए, और ये आपका फीमेल स्ट्रक्चर हो गया और ये उसके अंदर के न्यूक्लियस हो गए, ठीक है। ऐसा तो मान सकते हैं ना, ये उसके अंदर के न्यूक्लियस जो है वो बच्चों हो गए, और ये वाले जो हैं इनके अंदर न्यूक्लियस हो गए। सर ये जो आपने स्ट्रक्चर बनाया है इसको क्या कहेंगे? कौन सा वाला? ये वाला मन में आ रहा होगा सर ये वाला कौन सा है और वो वाला कौन सा है, जरा डिफरेंस नहीं समझ आ रहा। सबसे पहले मैं आपको बेसिक डिफरेंस बता दूं कि ये दोनों जो हैं ये आपको मैनी न्यूक्लियाई जो है इनकी बॉडी में देखने को मिल रहे हैं। These are the many nuclei. भाई न्यूक्लियस ही जो है आगे जाके वो हमें फ्यूजन के फॉर्म में दिखाएंगे। ये जो स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहे हैं, these are the structure, this one and this, this structure, इसको हम बोलते हैं क्या? हाइफे। ये क्या हो गए हमारे हाइफे के स्ट्रक्चर हो गए, ठीक है। यहां सबसे पहले होगा क्या, यहां एक, एक पहला स्टेज बनेगा, गैमेटेंजिया जो है फॉर्म्ड होंगे दो डिफरेंट माइसेलियम से, ठीक है, दो अलग-अलग माइसेलियम से जो है हमें फॉर्म्ड होते हुए दिखेंगे। ये जो स्ट्रक्चर बन रहा है ना यहाँ पे, that structure is called progametangia. ये जो स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहे हैं इसको बोलते हैं प्रोगैमेटेंजिया। इसको स्ट्रक्चर को क्या नाम देते हैं हम? प्रोगैमेटेंजिया का नाम देते हैं। सर ये प्रोगैमेटेंजिया क्या होता है? भाई सबसे पहला जो स्ट्रक्चर बन रहा है उसको हम नाम दे रहे हैं किसका? प्रोगैमेटेंजिया का। सबसे पहला पार्ट हाइफा पका, और ये कैसा पार्ट बोला मैंने? मैंने जो बोला स्वेलन पार्ट। कैसा पार्ट बोला मैंने? कहा स्वेलन पार्ट जो बन रहा है, that swollen part is called progametangia. Is that clear और नॉट? जल्दी से बताइए। पॉपुलेशन होना ना सिंपली, तो एक स्वेलन पार्ट जो है वो फॉर्म्ड हो रहा है यहाँ पे। आपस में ये क्या करेंगे आगे जाके? आगे जाके होगा ये कि ये दोनों ही जो है आगे जाके क्या हो जाएंगे, ये आगे जाके दोनों ही जो है फ्यूज्ड होने की तरफ मूव करेंगे। देखिए कैसे हो रहे हैं दोनों, कैसे हो रहे हैं दोनों, फ्यूज्ड होते हुए जो है हमें दिखेंगे। तो ये एक इसका पार्ट मान लीजिए, ये एक इसका पार्ट मान लीजिए, इसके अंदर इसके न्यू-, जो न्यूक्लियस थे वो हो गए, और इसके अंदर इसके वाले हो गए, और इसके अंदर जो थे वो इसके वाले न्यूक्लियस जो है वो हो गए। अब दोनों आपस में क्या कर रहे हैं, दोनों आपस में फ्यूज होने की तरफ जा रहे हैं। ये इस, सॉरी, ये इसके वाले हो गए और ये वाले जो थे वो इनके यहाँ हमें शो कर रहे हैं। इसको बोलते हैं गैमेटेंजिया।
This is called what? This is called gametangia. आपस में जब ये दोनों फ्यूज्ड होंगे, सबसे पहले कौन सा स्टेप होगा फिर? प्लाज्मोगैमी। हम इसको क्या बोल सकते हैं कि सबसे पहले अब क्या होगा, आपस में जब दोनों फ्यूज हो गए ये, इसको हम बोलेंगे क्या, प्लाज्मोगैमी का नाम देंगे। प्लाज्मोगैमी समझ गए ना? प्लाज्मोगैमी से क्या मतलब है मेरा कि जब प्रोटोप्लाज्म जो है दोनों का हमें फ्यूज्ड होता हुआ दिख रहा है, जब आपस में दोनों फ्यूज हो जाएंगे तो एक स्ट्रक्चर फॉर्म करेंगे, राइट। उसके बाद आपस में जब दोनों फ्यूज हो जाएंगे, चलिए एक ही कलर से बना देता हूं, ये ये चीज तो आपको समझ आ गई है आसानी से, तो अब एक ही कलर से दिखा देते हैं, अब आपको वेरिएशन की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको समझ आ गई है कि, कि वही स्टेप जो है हम लोग उसमें फॉलो कर रहे हैं। तो ये आपका एक स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म करेगा। इसी तरह से ये जो है आपका, ये एक स्ट्रक्चर जो है, सॉरी, ये एक स्ट्रक्चर जो है आपका फॉर्म करेगा, ठीक है। ये दोनों जो है अब आपस में आपको फ्यूज करते हुए दिखेंगे, ये दोनों आपस में फ्यूज कर गए। प्लाज्मोगैमी तो हमें देखने को मिल गई, प्लाज्मोगैमी के बाद कौन सा स्टेप हमें देखने को मिलेगा उसके बारे में हम लोगों ने बात की थी। अब वो कौन सा स्ट्रक्चर है हमारा जिसको हम बोलेंगे कैरियोगैमी का नाम देंगे। किसका नाम देंगे? कैरियोगैमी, जिसको हम बोलते हैं। और क्या दिखेगा हमें कैरियोगैमी में? कैरियोगैमी में जो हमें देखने को मिलेंगे दोनों ही दोनों जो है स्ट्रक्चर हमें दोनों के देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसको हम एक कॉमन स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं। वैसे अगर मैं इसमें बात बताऊं आपको तो इसको हम एक कॉमन स्ट्रक्चर के थ्रू भी दिखा सकते हैं, कुछ इस तरह से। इसको बोलते हैं कॉमन स्ट्रक्चर, ठीक है, कुछ इस तरह से। और दोनों का ही इस पे स्ट्रक्चर जो है वो कुछ इस तरह से शो करें। मतलब ये मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि चलिए वेरिएशन ले ही आए हम, सिर्फ आपको समझाने के लिए, इजी बनाने के लिए। तो ये आपका शो कर रहा है क्या कि अब दोनों जो है आपस में मिल चुके हैं। अब इसको आप क्या बोलते हो? कैरियोगैमी। कैरियोगैमी के बाद क्या होगा बच्चों? अगेन सर म्योसिस, और म्योसिस के बाद जो है स्पोर्स का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये इस तरह से हमें शो करता है, राइट। कैरियोगैमी बनेगा, कैरियोगैमी के बाद क्या होगा आपका? जाइगोस्पोर्स बनेंगे। तो जाइगोस्पोर्स बने, जाइगोस्पोर्स या हमने जिसको नाम दिया क्या, जाइगोट बने। और जाइगोट के बाद क्या बनेंगे आपके जो स्पोर्स बनेंगे, म्योसिस होगा तो स्पोर्स बने, ठीक है जी। म्योसिस हुआ तो ये स्पोर्स बने, और उसके बाद क्या होगा, उसका जर्मिनेशन होगा, और जर्मिनेशन के बाद बच्चों अगेन माइसेलियम जो है उनका फॉर्मेशन होगा। तो ये चीज, ये चीज आपको बहुत अच्छे से जो है समझ आ गई होगी, जिसको हम यहाँ पे देखना चाह रहे हैं, राइट। सो हाइफे मैनी न्यूक्लियाई है, गैमेटेंजिया, प्लाज्मोगैमी हुई, कैरियोगैमी का स्ट्रक्चर बना, देन उसके बाद स्पोर्ट्स यानी कि जाइगोस्पोर्स जिसको हमने नाम दिया, जूओस्पोर्स, राइट, जाइगोट जिसको हमने नाम दिया, मियोसिस होगा। मियोसिस से क्या बनेंगे, मियोसिस से स्पोर्ट्स बनेंगे, और स्पोर्ट्स बनने के बाद वो जर्मिनेट करेंगे, और जर्मिनेट करने के बाद नया माइसेलियम बनाएंगे। आई होप कि आप इस मेथड के बाद आसानी से एनसीईआरटी को डिकोड कर पाएंगे, राइट। तो ये चीज मैंने आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश की बच्चों, राइट। तो चलिए ये अब हम बात करेंगे वन बाय वन सभी जितनी भी जो हमारी जो क्लासेस हैं उनके बारे में, राइट। जो बेसिडियोमाइसिटीज है, ड्यूटेरोमाइसिटीज है, एस्कोमाइसिटीज है, जितनी भी जो फंगस की क्लासेस हैं उनको अब हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए हमने बेसिक जितने भी जो जनरल कैरेक्टर्स थे उनको जाना, हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को समझा, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को समझा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में किस तरह का गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट होता है या पॉपुलेशन किस तरह से हमें देखने को मिलता है, वो सारी चीज़ें हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में समझी। अब हम लोग देखेंगे जो डिफरेंट क्लासेस हैं ना, जो भी हम क्लासेस पढ़ेंगे, एस्कोमाइसिटीज हो, बेसिडियोमाइसिटीज हो, ड्यूटेरोमाइसिटीज हो, एटसेट्रा, उन सब के अब वही चीज़ें जो हैं जो हमने जनरल कैरेक्टर्स पढ़े ना, हमें वही देखने को मिलेंगे कि इनका हैबिटेट कैसा होगा, इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस तरह से देखने को मिलेगा। वही सारे मेजर जो कैरेक्टर्स हैं उनको वन बाय वन हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपने इस एस्कोमाइसिटीज से। This ascomycetes is commonly known as by this name which is called the sac fungi. ये एक इसका कॉमन नेम है, ठीक है, ये हो गया एक कॉमन नेम। ये क्यों कहते हैं कॉमन नेम, मैं अभी आपको एक छोटे से रफ डायग्राम के थ्रू इसको समझाऊंगा। मोस्टली अगर हम देखें तो ये कैसे होते हैं, मल्टी सेल्यूलर होते हैं, राइट। ज्यादातर हमें कैसे देखने को मिलेंगे ये, मल्टी सेल्यूलर। एक बात, बहुत रेयरली यूनिसेल्यूलर होंगे, जब मोस्टली मल्टी सेल्यूलर की बात करें तो रेयरली यूनिसेल्यूलर ही हो गए। फॉर एग्जाम्पल यीस्ट, आपने देखा है यीस्ट का एग्जाम्पल जैसे सेकेरोमाइसिस हो गया जीनस, है ना, तो जैसे सेकेरोमाइसिस हो गया वो दे आर सेप्रोफाइटिक। अब न्यूट्रिशन की बात करें कि न्यूट्रिशन किस तरह से ऑब्टेन कर रहे हैं, तो पैरासाइटिक भी हो सकते हैं ये, राइट, डिकम्पोजर्स भी हो सकते हैं। तो they are parasitic, decomposer, saprophytic in nature, right. अब जैसे कि यहाँ लिखा है कॉप्रोफिलस, अब मैंने आपको बताया था प्रीवियस सेशन में कि कहाँ कहाँ ग्रो कर सकती है, हैबिटेट इनका किस तरह से हो सकता है, तो ये कहीं ना कहीं कॉप्रोफिलस यानी कि जो ग्रो करती है किस पे, ऑन डंग पे, वैसा भी नेचर है। माइसीलियम की अगर बात करें तो माइसीलियम जो है यूनिन्यूक्लिएट है, हमने देखा था ना कि माइसीलियम कैसा था, मल्टी न्यूक्लिएट हो सकता है, यूनिन्यूक्लिएट है। यहाँ पे ब्रांचेस देखने को मिल रही हैं तो ब्रांच्ड हो गया, और सिंपल सेप्टेट जो है हमें देखने को मिलता है। सेप्टेट यानी कि जो हमने स्ट्रक्चर देखा था ना, हाइपे जो स्ट्रक्चर था, किस तरह से जो साइटोप्लाज्म था वो डिवीजन उसके अंदर देखने को मिल रहा है या नहीं देखने को मिल रहा है, सेप्टेट है या एसेप्टेट है। सेप्टेट है तो सिंपल सेप्टेट यहाँ पे देखने को मिलता है। जैसे कि मैं कह रहा हूं कि why this is called the sac fungi, because it's form a sac like structure which is called ascus. ठीक है, मानिए कि कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर जो है ये बॉडी एक फॉर्म करती है, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर मानिए कि इसके ऊपर हमें देखने को मिलता है, and that structure is called ascus, and this ascus is a sac like structure. Sac like समझते हैं ना, जैसे कि बैग लाइक स्ट्रक्चर हो कोई, this is called the ascus. और इस एस्कस के अंदर प्रेजेंट होते हैं एस्कोस्पोर्स। ठीक है, तो ये स्पोर्स फॉर्म कर रहा है इसके, जिसको हम एस्कोस्पोर्स का नाम देते हैं। ये क्या हो गए हमारे एस्कोस्पोर्स। ठीक है, ये यहाँ इसका हाइफे रीजन, माइसीलियम रीजन जो है इसका मान लीजिए। ठीक है, तो इस तरह से हमें देखने को मिलता है। अगर मैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की यहाँ पे बात करूं तो asexual reproduction is by conidia. अब कॉनिडिया पढ़ा था ना, किस तरह से एक्सोजेनियसली हमें देखने को मिल रहा था, आपने वो रफ स्ट्रक्चर एक पढ़ा था, है ना, इस तरह का एक रफ स्ट्रक्चर जो था हमने देखा था, अगर आपको याद हो तो कॉनिडिया हमने देखे थे इसके, ये कॉनिडियोफोर्स हो गए। तो कॉनिडिया के थ्रू जो है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। ड्यूरिंग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्लाज्मोगेमी पढ़ा था ना सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कि प्लाज्मोगेमी होगी, कैरियोगेमी होगी, मियोसिस हमें देखने को मिलेगा, वही सारी चीजें, राइट। तो plasmogamy occurs and dikaryotic specialised fruiting body. अब मैंने बताया था वहां पे फ्रूटिंग बॉडी के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। अब फ्रूटिंग बॉडी दोबारा से बोल रहा हूं, ये मत समझ लेना कि वो फ्रूट फॉर्म कर रही है, राइट, उसके गैमेट्स फॉर्म करने में हेल्प कर रही है, व्हिच इज कॉल्ड एस्कोकार्प। ठीक है, तो ये एस्कस लाइक स्ट्रक्चर जो है ये फॉर्म कर रही है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो ये एस्कस लाइक, ये इसे एस्कस लाइक स्ट्रक्चर एंड ये एस्कोस्पोर जो इसके अंदर प्रेजेंट है, तो इसलिए इसको एस्कोकार्प नाम दिया गया है। Within ascocarp the numerous sac like structure called ascus, जो अभी मैंने बताया अभी आपको, वही प्रेजेंट होता है इसके अंदर। तो within ascocarp that is a numerous sac like structure which is a bag like structure actually, जो अभी हमने बनाया रफ एक, इज प्रेजेंट। कैरियोगेमी की अगर बात करूं, अब मैंने कैरियोगेमी हम लोगों ने वर्ड पढ़ा था, कैरियोगेमी का मतलब था जहां पे न्यूक्लियस की फ्यूजन के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, प्लाज्मागेमी जैसे हमने पढ़ा, प्लाज्मोगेमी जैसे पढ़ा था। तो karyogamy occurs resulting in the formation of ascus mother cell.
It divides by meiosis to form ascospores. तो जो एस्कोस्पोर्स बन रहे हैं वो कैसे बनेंगे? मियोसिस से बनेंगे। ऑब्वियसली बात है, आपने तीन स्टेप्स में पढ़ा ना, प्लाज्मोगैमी होगा, उसके बाद आपका डाइकैरियोटिक जो स्टेज आ रही है, कैरियोगैमी जो बनेगी वो, देन उसके बाद आपका मियोसिस होगा, गैमेट्स बनेंगे। कुछ इस तरह से हमें देखने को मिलता है। ये थोड़ा सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, और बेसिक कैरेक्टरिस्टिक सभी के इंपॉर्टेंट है, तो ये आप ध्यान रखना। थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज आप लोगों के लिए, एस्कोस्पोर्स आर हैप्लॉइड, ये इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए कैसे हैं। Endogenously produced, 4 to 8 in numbers, always linearly arranged within a ascus. ठीक है, एस्कस के अंदर प्रोड्यूस हो रहे हैं, that is irregularly arranged in yeast. Irregularly अगर बात करें तो यीस्ट के अंदर प्रेजेंट होता है। They germinate to form new monokaryotic mycelium. Germinate होने के बाद जो जर्मिनेशन की स्टेज आएगी, वही जब हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से डिवीजन जो स्टार्ट होगा उसकी, तो जर्मिनेट होने के बाद ये फॉर्म करेगा एक न्यू मोनोकारियोटिक माइसेलियम को। मोनोकारियोटिक जो कि मोनो मीन सिंगल, कैरियोट मतलब न्यूक्लियस को रिप्रेजेंट करने वाला है यहाँ पे, राइट। कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वही आपको फॉलो करने हैं, दैट्स इट। मेजरली फोकस ध्यान रखिएगा, हैबिटेट कैसा है, न्यूट्रिशन कैसा है और रिप्रोडक्शन कैसा है, दैट्स इट। ये तीन इंपॉर्टेंट चीजें आपको पता होनी। और चौथा एग्जाम्पल, क्योंकि एग्जाम्पल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे जो पूछा जाता है अधिकतर क्वेश्चन जो है वो एग्जाम्पल से रिलेटेड पूछे जाते हैं। जैसे सेकेरोमाइसिस हो गया, एस्कोबोलस और Peziza that grow on cattle dung. अब डंग के ऊपर आया तो इसलिए उसको कॉप्रोफिलस फंगस का नाम दिया। पेनिसिलियम की अगर हम बात करें, पेनिसिलियम आप लोगों ने सुना होगा, एंटीबायोटिक्स बनाने में यूज किया जाता है and used in ripening of the cheese. Cheese को भी राइप करने में, यानी कि उसको मैच्योर करने में भी उसका यूज किया जाता है, ठीक है। ये एक बात। <laughs> एस्परगिलस निगर, जैसे एस्परगिलस है तो एस्परगिलस इज जीनस है, नाइगर जो है जो स्पीशीज के बारे में उसको बता रहा है, which is used in the organic acid production में अपना रोल प्ले करता है, ठीक है। तो ये भी इसका ये इंपॉर्टेंट, मतलब यूजेज जितने भी हैं आप उसके फंक्शन जो आप उसके जो एग्जाम्पल्स हैं वो इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो बॉस, कुछ चीज़ें तो आपको याद करनी पड़ेगी, है ना, सारी चीज़ें हम समझ सकते हैं, कॉन्सेप्ट हमारी समझ आना चाहिए, that that's very important, but लेकिन कुछ एग्जाम्पल जो हैं वो तो आपको याद करने पड़ेंगे। और बहुत बार ऐसा हुआ है कि इसमें एग्जाम्पल से रिलेटेड आपके NEET जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो है सवाल पूछे जाते हैं। एग्जाम्पल्स आपको पता होना चाहिए, जो भी एनसीईआरटी में आपके एग्जाम्पल्स हैं सारे। Neurospora, right, like Drosophila of plant kingdom भी बोला जाता है इसको, which is used extensively in biochemical and genetic work में, इसलिए तो न्यूरोस्पोरा।
एस्कोमाइसिटीज जैसे मॉरल्स हो गए, इसमें ट्रफल्स हो गए, कुछ और बेसिक एग्जांपल जैसे एडिबल्स होते, they are edible and Claviceps purpurea important, ठीक है, Claviceps purpurea causing ergot and source of LSD. Source of LSD is, is like, uh, एक तरीके का हलूसिनेटिंग ड्रग होता है ये, तो उसमें भी इसको यूज किया जाता है उसके अंदर। बेसिक कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ये आपको पता होने चाहिए, दैट्स इट। और मेजरली अगर आप फोकस करेंगे ज़्यादा अच्छा कि जितने एनसीईआरटी में एग्जाम्पल्स हैं उनके ऊपर, तो आपके हेल्प मिलेगी आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स वगैरह में भी। खैर उसके बाद हम आगे इसमें बात करते हैं इसकी फिगर की, जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि they are growing on dung, growing on dung, ठीक है, तो डंग पे हमें ग्रो करता हुआ दिख रहा है। उसी तरह से ये भी अगर आपने कभी स्ट्रक्चर्स देखे हों तो ये भी एक तरह का इसका एग्जाम्पल है फंगस का, जो कि किसके अंदर आता है, आपके एस्कोमाइसिटीज यानी कि सेक फंजाई के अंदर देखा जाता है, राइट। चलिए नेक्स्ट जो हम यहाँ बात करते हैं, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं किसकी, बेसिडियोमाइसिटीज की। Basidiomycetes mostly commonly seen in nature and this is also known as by the name of the club fungi. सबसे पहली बात, इसको हम क्लब फंजाई के नाम से भी जानते हैं। देखिए कुछ ना कुछ सभी के थोड़े बहुत जो है आपको कॉमन नेम देखने को मिलते हैं। हाँ एक बात और, कई बार कॉमन नेम को लेके सवाल जो है वो पूछ लिया जाता है, ठीक है। क्या बोला मैंने कि कई बार कॉमन नेम को लेके सवाल पूछ लिया जाता है। They form a club shape like structure, they form some club shaped like structure, और ये जो क्लब शेप लाइक स्ट्रक्चर है इन्हीं की वजह से इनको नाम दिया जाता है किसका, क्लब फंजाई का, ठीक है। इन्हीं की वजह से इनको नाम दिया जाता है किसका, क्लब फंजाई का। That club shape like structure is called basidium. इनको क्या नाम दिया जाता है, that club shape like structure is called basidium, ठीक है। और इस बेसिडियम के अंदर प्रेजेंट होते हैं बेसिडियोस्पोर्स। क्या नाम देते हैं उसको हम, बेसिडियोस्पोर्स का नाम देते हैं। किस तरह से हमें देखने को मिलेंगे, वैसे तो इसमें हमें यहाँ पे इस रीजन में, ये जो मैंने रीजन बनाया है यहाँ पे, वैसे तो हमें इसमें ये यहाँ डिविजन्स देखने को मिलते हैं इनके अंदर, ठीक है। और जो बेसिडियोस्पोर्स बनेंगे वो कुछ इस तरह से यहाँ इनकी बॉडी के ऊपर इस रीजन में हमें देखने को मिलेंगे। That shape, club shape like structure called the basidium, ठीक है। इसलिए इसको क्लब फंजाई के नाम से जाना जाता है, इसलिए इसको क्लब शेप बोलते हैं, राइट। ये क्लब शेप एक तरह का बेसिडियम जो है ये फॉर्म कर रहा है, और ये क्या करेगा, ये स्पोर्स को फॉर्म करेगा। कौन से स्पोर्स, बेसिडियो स्पोर्स, बेसिडियोस्पोर्स का नाम देते हैं, ठीक है। ये चीज समझ आई। Most advanced, so this is most commonly seen in nature, ज्यादातर देखा जाता है। अब जब मोस्ट कॉमनली सीन होता है तो ज्यादा चांसेस होते हैं सवाल भी यहाँ से आने के। द मोस्ट कॉमन या most advanced and best decomposers of wood and even lignin, right. तो वुड और लिग्निन का जो है सबसे ज्यादा बेस्ट जो डिकम्पोजर इसको माना जाता है। ये कहाँ ग्रो करता है? सॉइल में आसानी से ग्रो कर सकता है, ट्रीज वगैरह पे, ट्री स्टम्प्स पे, उनके लॉग्स पे, even in the living plant bodies पर भी ये आपको एज अ पैरासाइट ग्रो करता हुआ दिख जाएगा। आपने देखे होंगे जैसे एडिबल फंगस, आपने इस तरह के स्ट्रक्चर जो है देख, आ, जो एडिबल फंगस होती है हमारी, जिसको आप अगैरिकस कैम्पेस्ट्रिस का नाम देते हो, एडिबल मशरूम अगैरिकस, देखा है ना, क्या होती है वो, एक तरह से पैरासाइट्स की तरह ही टंगी होती है प्लांट्स बॉडी पे, राइट। तो ये सवाल यहाँ से कई बार जो है वो पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। You like rust and smuts की तरह हमें देखने को मिलती है, लटकी हुई होना कुछ इस तरह से, दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट होना। Asexual spores are generally not found but vegetative reproduction by fragmentation is common. सवाल कैसे बनेगा वो बताता हूँ। सवाल यहाँ से फॉर्म होगा, क्वेश्चन कैसे फ्रेम होगा कि जनरली इनके अंदर, uh, asexual spores are generally not found but vegetative reproduction by fragmentation is common in which class of the fungus. ठीक है, vegetative reproduction by fragmentation is common in which class of the fungus, ये सवाल बन सकता है, तो ध्यान रखिएगा कौन सा है, बेसिडियोमाइसिटीज। सेक्स ऑर्गन्स यहाँ एब्सेंट देखने को मिलते हैं। During sexual reproduction plasmogamy occurs by fusion of two somatic or vegetative cells by different strains or genotypes and dikaryotic specialized fruiting body is formed is called basidiocarp. अभी बताया ना, जैसे मैंने आपको बेसिडियो, अ, बेसिडियम जो स्ट्रक्चर था उसी से बन रहे हैं वो बेसिडियोकार्प के स्ट्रक्चर। कैरियोगैमी होगी। <clears throat> देखिए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर बात हो रही है ना, तो वही जो हमने शुरुआत में तीन स्टेप्स पढ़े ना, वो हमें वहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इसलिए मैंने उसको इतना डिटेल में समझाया है, क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ पे आपके फिर वो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएँगी, आसान हो जाएँगी अगर आप डिटेल में पहले ही वहाँ पे सारे जनरल कैरेक्टर्स को अच्छे से समझ लेंगे तो ये कैरेक्टर आपके लिए आसान हो जाएँगे। अब जैसे आपको पता है कि अगर हम गैमेटेंजियल कॉपुलेशन की बात करें या फिर गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट की बात करें, राइट, या हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के तीन स्टेप पढ़े तो हमें पता है कि वहाँ पे प्लाज्मोगैमी, कार्योगैमी और मियोसिस देखने को मिलेगा, राइट। अब आपको ये चीज़ आसानी से समझ आ रही होगी कार्योगैमी का मतलब क्या है। Karyogamy occurs resulting in the formation of basidium mother cell, it divisible by meiosis and to form four basidiospores. चार बेसिडियोस्पोर्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। बेसिडियोस्पोर्स कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं, जैसे कि अभी जो मैंने बताया था ना अभी आपको, बेसिडियोस्पोर्स कैसे होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं।
एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस हो रहे हैं, इसलिए जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया था वहाँ पे किस तरह से बनाया था, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर जो बनाया था, मैं रफली बना रहा हूँ, और इस तरह से जो हमें देखने को मिले exogenously. Four in numbers and always arrange on stalk called stegmata, जो जिसके थ्रू ये कनेक्टेड होते हैं उसको बोलते हैं स्टेरिक मेटा रीजन, राइट। उसके अलावा यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स की अगर हम बात करें तो Agaricus which is edible mushroom. एक कमाल की बात और कि इनके बीच में हमें एक, एक और स्पेसिफिक कैरेक्टर देखने को मिलता है, हालाँकि वो चीज़ें आप पढ़ते नहीं हैं लेकिन मैं फिर भी बता दूँ, जिसको हम क्लैंप कनेक्शन का नाम देते हैं, which is called clamp connection. ये जो क्लैंप कनेक्शन होता है ये हैप्लॉइड को डिप्लॉइड बनाने में अपना रोल प्ले करता है। सर हैप्लॉइड को डिप्लॉइड बनाने से आपका क्या मतलब है? मेरा मतलब है कि इनके बीच में एक क्लैंप की तरह कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर को समझिएगा, ज़रा ध्यान से देखिएगा, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर जो है वो हमें फॉर्म देखने को मिलता है इनके बीच में। ये एक एंड हुआ इसका, और ये मान लीजिए कि ये इसका दूसरा रीजन हुआ, और इसी तरह से सेम यहाँ पर भी एक एंड पे हमें स्ट्रक्चर जो है इसका देखने को मिलेगा। एक क्लैंप लाइक कनेक्शन जो है, स्ट्रक्चर जो है हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। इसको थोड़ा सा ऊपर बनाना, जब भी आप इसको, वैसे तो बनाने के लिए आपका ये नॉट सो इम्पॉर्टेंट, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ समझाने के लिए मैंने सोचा कि यहाँ पे बता दूँ कि कहीं आप अगर क्लैंप कनेक्शन पढ़ें तो आपको पता होना चाहिए कि क्लैंप कनेक्शन क्या है। देखिए क्लैंप कनेक्शन कुछ इस तरह का कनेक्शन, और ये आगे भी, ये आगे भी हमें इसी तरह से देखने को मिलेगा इनके अंदर। कुछ इस तरह से समझिए कि ये ऐसे गया और फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, राइट। तो इस तरह के कनेक्शन जो है हमें देखने को मिलते हैं। That is a relationship show करता है बीच में इसकी और इसकी नेबरिंग सेल्स के साथ एक रिलेशनशिप को शो करता है क्या, ये क्लैंप कनेक्शन, ठीक है। तो इस तरह का स्ट्रक्चर जो है हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। इस क्लैंप कनेक्शन की वजह से न्यूक्लियस की जो एक, एक न्यूक्लियस की जो सेल होती है वो दूसरे के साथ आसानी से जो है वो कांटेक्ट कर पाती है। इस कनेक्शन की वजह से नेबरिंग सेल जो आसानी से माइग्रेट कर पाती है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो आसानी से इनके थ्रू माइग्रेशन जो है इन सेल्स के बीच में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। और इस क्लैंप कनेक्शन की वजह से मोनोकैरियोटिक माइसीलियम जो होता है वो डाइकैरियोटिक माइसीलियम जो है आसानी से बना लेता है, ठीक है। क्या बना लेता है? Monokaryotic, monokaryotic mycelium to dikaryotic माइसीलियम जो है बच्चों वो बन जाता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इतनी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। क्लैम्प कनेक्शन अगर आप कहीं पढ़ें तो आपको वो नया ना लगे, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा उसको बताना ठीक समझा। अगेरिकस की अगर मैं एग्जांपल यहाँ पे दे रहा था कि जो कि एक तरह की आपकी एडिबल मशरूम होती है, कुछ ये स्ट्रक्चर जैसे आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे, Amanita phalloides death cup of mushroom, Ustilago smut fungi, कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर। तो ये आपकी जो एनसीईआरटी पॉइंट ऑफ व्यू से जो स्ट्रक्चर्स जिनके आपके नाम आप लोग पढ़ते हो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। Puccinia, you know like a rust fungus, और puffballs लाइक ब्रैकेट फंजाई भी जिनको कुछ एग्जाम्पल्स हैं बेसिकली, ये आपको इन एग्जाम्पल्स के नाम पता होने चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे Deuteromycetes. Now what is Deuteromycetes? This fungus is also known as by the name of the imperfect fungus. This is called imperfect fungi. सवाल ये कि इसको imperfect fungi क्यों कहा जाता है, ये तो हमने बात करी कि इसको हम imperfect fungi का नाम देते हैं। सवाल ये अगर आपसे पूछ ले एक नंबर का कि why this is called imperfect fungi, because, because sexual, because sexual reproduction is absent in this. Sexual reproduction is absent, ठीक है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनके अंदर एब्सेंट होता है, इसीलिए इनको इम्परफेक्ट फंजाई का नाम दिया जाता है। सर अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है तो इनका फॉर्मेशन कैसे होता है? तो इनका फॉर्मेशन हमें देखने को मिलता है बाय कॉनिडिया फॉर्मेशन। कॉनिडिया पढ़ा था ना, तो उनके थ्रू जो है उस तरह से जो है इसके अंदर हमें वो टाइप देखने को मिलते। तो रिप्रोड्यूस कैसे करेंगे? तो रिप्रोड्यूस करेंगे बाय कॉनिडिया। बाय कॉनिडिया क्या करेंगे? बाय कॉनिडिया दे रिप्रोड्यूस, ठीक है, ये चीज समझ आई। तो because of sexual reproduction is absent, that's why this is called the imperfect fungi. अगर माइसेलियम की बात करूँ तो सेप्टेड हमें इनके अंदर देखने को मिलता है। माइसेलियम कैसा होगा? माइसेलियम जो है सेप्टेड होगा, ठीक है, ब्रांच्ड होगा, ठीक है, तो ये कंडीशंस जो है हमें इनके अंदर देखने को मिलती है। माइसेलियम सेप्टेड होता है और ब्रांच्ड होता है, राइट। चलिए आगे बात करते हैं। तो ये कुछ बेसिक बातें इनके बारे में आपको ध्यान रखनी है ड्यूटेरोमाइसिटीज के बारे में। हाँ, वन मार्क क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में यहाँ से पूछा जा सकता है, तो एज अ क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। इम्परफेक्ट फंजाई किसको बोलते हैं, क्वेश्चन एज इन NEET भी जो है फ्रेम हो सकता है कि इम्परफेक्ट फंजाई हम किसको बोलते हैं। क्लब फंजाई आपने नाम पढ़ा, सेक फंजाई आपने नाम पढ़ा, आप देख रहे हो कि सभी के कुछ ना कुछ जो है कॉमन नेम हमें देखने को जरूर मिलते हैं। ठीक है जी, चलिए आगे। ये देखिए कुछ एग्जाम्पल इसके, जैसे ऑल्टरनेरिया, कॉलियोट्राइकम, ट्राइकोडर्मा, ये एग्जाम्पल याद रखिएगा, ठीक है, किसके अंदर आता है। तो ये कुछ इस तरह से हमें देखने को मिलते हैं। Next the phycomycetes, that is also a very important. और फाइकोमाइसिटीज को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ओमाइसिटीज और जाइगोमाइसिटीज। तो ये वाला जो फाइकोमाइसिटीज है ये पूरा का पूरा जो फाइलम है दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। मेंबर्स ऑफ फाइकोमाइसिटीज कहाँ देखने को मिलते हैं? They are found in aquatic habitats. तो सबसे पहली बात हैबिटेट, मैंने आपको तीन चीजें बताई सबकी, आपको ध्यान रखना है कि एक तो हैबिटेट कहाँ हो गया इनका, दूसरा इनका रिप्रोडक्शन कैसे होगा, और तीसरी बात जो हम लोग बात कर रहे हैं उसके रिप्रोडक्शन की। तीन बातें बहुत important. And on the decaying wood in moist and damp places में हमें देखने को मिलते हैं ये। ये स्ट्रक्चर ऑफ म्यूकर आप लोगों ने देखा ही होगा, पहले भी पढ़ा है। इसका जो एग्जाम्पल है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बेसिक को डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने इसको सबसे लास्ट में लिया है, सबसे अलग। ओमाइसिटीज जिसको एक्वेटिक या एल्गल फंजाई भी बोलते हैं, जाइगोमाइसिटीज जिसको कॉन्जुगेशन फंजाई भी बोलते हैं, कॉन्जुगेशन देखने को मिलता है इसलिए, ठीक है। नंबर वन, माइसीलियम कैसा होता है? यहाँ पे एसेप्टेट होता है। आपने देखा था ना कि सेप्टा प्रेजेंट नहीं है, एसेप्टेट। जब आपने देखा था वो जो स्ट्रक्चर के बारे में हमने बात की थी तो वहाँ पे आपने क्या देखा था, सेल्स ऐसी फ्रीली जो था साइटोप्लाज्म के अंदर सारी चीज़ें जो थी वो मूव कर पा रही थी, तो हमें कोई भी सेप्टेट जो था देखने, सेप्टा देखने को इनके अंदर नहीं मिल रहा था, ठीक है। तो कैसे होते हैं? एसेप्टेट होते हैं एंड क्वानोसाइटिक होते हैं। Mycelium is aseptate and coenocytic. Cell wall इनकी जो है सेल्यूलोज से बनी होती है। इंपॉर्टेंट डिफरेंस पूछ लेते हैं कि इनकी सेल वॉल किससे बनी होती है, क्योंकि डिफरेंस अलग अलग होता है। यहाँ पे काइटिनस सेल वॉल होती है, काइटिन से मेडअप होती है, ध्यान रखिएगा। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होगा जूस्पोर्स के थ्रू होगा, पढ़ा था हमने। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय स्पोरेंजियोस्पोर्स या फिर एप्लानोस्पोर्स जिसको हम बोलते हैं। मोड ऑफ प्लाज्मोगैमी गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट। अब देखिए मेरे को यहाँ वहाँ हमने डिस्कस कर लिया है कि गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट क्या होता है, गैमेटेंजियल कॉपुलेशन क्या होता है, तो हमें यहाँ डिटेल में समझने की ज़रूरत नहीं है, आप जाके आराम से वहाँ पे देख सकते हैं।
अपने प्रीवियस लेक्चर में जहाँ पे हमने रिप्रोडक्शन की बात की है। Mode of plasmogamy gametangial conjugation या फिर पॉपुलेशन में से देखने को मिल सकता है। Product of sexual reproduction, site of meiosis which is oospores, oospores बन रहा था ना, बताया था वहां पे, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। यहाँ product of sexual reproduction, site of meiosis which is zygospores बनाता है, ठीक है, यहाँ पे oospores बनाता है। And examples is ultra important, very very important, examples बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। मैं फिर बता रहा हूँ, एग्जाम्पल्स जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी के, जितने भी आप लोग पढ़ रहे हो ना इसमें सभी के जो एग्जाम्पल्स हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कुछ बेसिक डिफरेंस है। ये क्वेश्चन आपके सीबीएसई में भी या तो थ्री मार्क या फिर फाइव मार्क्स में फ्रेम हो सकता है, ठीक है। नीट पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं तो सेल वॉल को लेके सवाल पूछा जा सकता है, या फिर एग्जाम्पल्स तो आपके लिए सारे ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल जैसे सेप्रो लेजिना, लेजनिया, उसके अलावा अल्बुगो, राइट, और अल्बुगो तो बहुत बार पूछा गया है, एंड फाइटोपैथोरा, जित म्यूकर, राइजोपस के जितने भी जो है ना एग्जाम्पल्स जो एनसीईआरटी के हैं वो आपको ज़रूर पता होने चाहिए। इंक्लूड्स ओके, <clears throat> जितनी भी जो ये ये जितना भी जो था हमारा ये फिनिश हुआ यहाँ पे फंगस का, राइट, जितनी भी जो क्लासेस थी फंगस की वो सारी यहाँ पे ख़त्म होती हैं। तो अभी के लिए इतना ही, bye bye, thanks for watching.